सलाम, नमस्ते, हेलो, केम छो। स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार Bank Ladder पर। सुबह के छह बज चुके हैं और आपके Piyush Sir आ चुके हैं आपके लिए ताज़ा तरीन खबरें लेकर के। तो फटाफट से जुड़ जाइए मेरे दोस्तों और शेयर कर दीजिए इस सेशन को जहां तक आप शेयर कर सकते हैं मेरे भाई। <clears throat> दोस्तों वाईफाई स्टडी 2.0 पर मेरी क्लास होती है लास्ट सिक्स मंथ Current Affairs की यूट्यूब पे, और सुबह छह बजे होती है मेरी क्लास यहां पर Bank Ladder पर, जो बहुत जल्द let's crack bank exam पर शुरू होगी। बहुत जल्द मतलब नए मंथ से, मतलब तीन चार दिन के अंदर। तो आप लोग मुझे यहां मत ढूंढिएगा, वहां पहुंच जाइएगा। उसके बाद दोस्तों अगर बात की जाए ऐप पर मेरी क्लास की, तो ऐप पर मेरी क्लास जो होती है दोस्तों वो होती है ग्यारह ए एम पर। दो घंटे में सिक्स मंथ Current Affairs पढ़ा रहा हूं और इसको जरूर ध्यान से देखिए। एक तरफ दूसरा पैटर्न चलेगा, एक तरफ दूसरा पैटर्न चलेगा, दोनों तरफ, एक तरफ उल्टी नदी बहाएंगे, एक तरफ सीधी नदी बहाएंगे, और इस तरीके से कंप्लीट करेंगे चीजों को ताकि जल्दी से जल्दी कर पाएं। ठीक है। तो यहां रात को जो वाईफाई स्टडी 2.0 है, अब ये हम लोग ग्यारह बजे डिसाइड करेंगे कि किस पर हम लोग किस तरीके से सेशन को चलाएं। ओके, चलिए, तो यहाँ Unacademy लर्नर ऐप पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं दोस्तों, बहुत सारे एजुकेटर्स भी हैं आपके साथ। यहाँ डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, यहीं से आप मुझे फॉलो कर सकते हो। ओके, गुड मॉर्निंग सभी को। काजल, शिवानी, सूरज, पतिराम, अभिजीत, आदित्य, गौरव, विजय, सभी लोगों को भाई प्यार भरा नमस्कार। फोर्टी आवर्स के रिकॉर्डेड कंटेंट, बीस हजार प्रैक्टिस क्वेश्चन, अंठानवे परसेंट बच्चों का भरोसा, और सत्तर तो बेस्ट एजुकेटर्स हैं, और सैकड़ों हैं, अलग अलग जगह पे सैकड़ों हैं, लेकिन यहाँ पे सत्तर। दोस्तों आज का डाउट फैसिलिटी है, आप अपने डाउट्स यहाँ पूछ सकते हैं। दोस्तों तीन हजार रैंक लोग वाले लोगों को यहाँ पर स्कॉलरशिप मिल रही है और आप P S R ten code use करके हर संडे सुबह दस बजे ये स्कॉलरशिप टेस्ट दे सकते हैं एंड्रॉयड ऐप पर। एंड्रॉयड ऐप पर देना दोस्तों पी एस आर टेन, ये कोड दोस्तों रट लीजिए, पी एस आर टेन कहीं भी मांगे पी एस आर टेन कोड ही यूज करना है आपको, ठीक है। उससे आपको जो है बम्पर डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। बैंक एसएससी का कॉम्बो है दोस्तों, आरबीआई नाबार्ड का कॉम्बो है यहाँ पर, Unacademy promise offer, CET preparation offer, RBI introductory offer, बहुत सारे मॉक टेस्ट आप दे सकते हैं दोस्तों, ऑनगोइंग और अपकमिंग ये सारे टेस्टेस दे के देखिए। अनअकैडमी लर्नर ऐप पर मेरी स्पेशल क्लास चल रही है ग्यारह बजे। कोड कहीं भी मांगे, बम्पर डिस्काउंट, मैक्सिमम डिस्काउंट मैं दिलवाऊंगा, मुझसे कांटेक्ट करें दोस्तों। स्पेशल क्लास मेरी चल रही है यहाँ पे ग्यारह बजे, ठीक है। अब शाम को छह बजे वाली हट गई है क्योंकि उसको मैं नौ बजे वाले में ऐड कर रहा हूँ। उसी चीज को मैं नौ बजे वाले की क्वालिटी बढ़ाऊंगा, उस पर ज्यादा टाइम दूंगा, ठीक है, क्लियर है बिल्कुल। दोस्तों आप तीन महीने, छह महीने, बारह महीने, चौबीस महीने का सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं। आठ सौ दस रुपये पर मंथ अगर छह महीने का लेते हैं, चार सौ अट्ठासी रुपये पर मंथ अगर बारह महीने का लेते हैं, चौबीस महीने का लेते हैं two hundred ninety three rupees per month, यानी दस रुपये पर डे से भी कम का कॉस्ट आता है। P S R ten code use कीजिए दोस्तों, बेस्ट डिस्काउंट आपको अवेलेबल होगा। और इसे आप दोस्तों के बीच में भी इसे प्रचारित करिए, है ना। All set, let's crack it. एक बार लाइक करके एक बार शेयर कर दीजिए, अपने सभी दोस्तों को इनवाइट कर लीजिए दोस्तों। पहला क्वेश्चन यहां पे है, digital quality of life index में भारत कौन से स्थान पर है? What is the rank of India in digital quality of life index 2021, 2021? तो दोस्तों यहां पर जो भारत की रैंकिंग रही है वो क्या रही है मेरे भाई, फिफ्टी नाइन्थ रैंकिंग रही है digital quality of life index में, ठीक है, क्लियर है। एक सौ दस देशों में भारत फिफ्टी नाइन्थ स्थान पर है, वैश्विक आबादी के नब्बे परसेंट आबादी कवर करते हुए। डीक्यूएल अध्ययन साइबर सुरक्षा कंपनी सुपर शार्क द्वारा आयोजित ये किया जाता है। पांच मौलिक डिजिटल भलाई के स्तंभों के एक सेट के आधार पर इस देश ये देशों का मूल्यांकन करता है। भारत ई गवर्नमेंट में तैंतीसवें, ई सुरक्षा में छत्तीसवें, इंटरनेट सामर्थ्य में सैंतालीसवें, इंटरनेट गुणवत्ता में सड़सठवें और ई इंफ्रास्ट्रक्चर में इक्यानबे स्थान पर आता है, नाइन्टी फर्स्ट पोजीशन पर आता है। ये सारे पैरामीटर है क्वालिटी ऑफ लाइफ इंडेक्स के। दोस्तों किस राज्य के मुख्यमंत्री द्वारा अगर नीति, अगर पॉलिसी का अनावरण किया गया? दोस्तों एक्साइज पॉलिसी का अनावरण जो है दिल्ली में किया गया था, एक्साइज पॉलिसी का। क्लियर है, वेरी गुड। शिवानी बता रही sir Denmark, South Korea, Finland top पे। भाई अब आजकल तो टॉप वाला भी याद करना है, बिल्कुल सही, बिल्कुल Denmark top, very good very good.
दोस्तों अगर हम लोग यहां पे बात करें कि अगर पॉलिसी कहां आ सकती है, वहीं आ सकती जहां अगर के पेड़ हो, जहां अगर का परफ्यूम एक्सपोर्ट होता हो, अगर ऑयल, अगर ट्री हो, अगर ऑयल एक्सपोर्ट होता हो, अगर तला हो जहां पे, अगर तला जहां की राजधानी हो, तो बिल्कुल Tripura, Tripura is the right answer. क्यों? अगर की वजह से ही तो इसका नाम अगरतला है, है कि नहीं? जिसको तुम, और तुम भी तो अगरबत्ती बोलते हो। तो दोस्तों यहां पे अगर हम लोग देखा जाए कि त्रिपुरा की जो कैपिटल है दोस्तों अगरतला है, चीफ मिनिस्टर हैं विप्लव कुमार देव, सत्यदेव नारायण आर्या गवर्नर हैं, दो लोकसभा सीट है, क्लाउडेड लेपर्ड नेशनल पार्क यहाँ पे है, बिसन राजभरी नेशनल पार्क भी यहाँ पे है दोस्तों। कहाँ पे? त्रिपुरा में। त्रिपुरा में महाराजा वीर विक्रम माणिक्य किशोर, महाराजा वीर विक्रम माणिक्य किशोर एयरपोर्ट भी है दोस्तों। और एक टू खेलो एक टू पढ़ो योजना यहाँ पे, मा, मा, मुख्यमंत्री मातृ पुष्टि उपहार योजना पे है, मुख्यमंत्री युवा योगा योग योजना भी दोस्तों यहां पर है। ठीक है, क्लियर है? चलिए दोस्तों, भारत ने किस देश के साथ सी टू नाइंटी फाइव एयरक्राफ्ट के लिए समझौता किया? किस देश के साथ सी टू नाइंटी फाइव एयरक्राफ्ट दोस्तों भारत खरीदने जा रहा है? तो उस देश का नाम है स्पेन। क्या नाम है मेरे भाई? स्पेन से कितने खरीद रहा है? छप्पन खरीद रहा है। कितने खरीद रहा है दोस्तों? छप्पन खरीद रहा है। छप्पन में से कितने ये खरीद रहा है, कितने एक इंडियन कंपनी बना रही है, ये बता सकते हैं? कितने ये खरीद रहा है, कितने एक इंडियन कंपनी बना रही है, फटाफट बताइएगा। हाँ, स्पेन, स्पेन मैड्रिड में सीओपी 25 हुआ था, सीओपी 26 जो है वो नवंबर में हो रहा है ग्लासगो स्कॉटलैंड में। सीओपी यानी कि कॉन्फ्रेंस ऑफ द पार्टीज, जिसे कि जलवायु सम्मेलन कहते हैं, जलवायु सम्मेलन क्लाइमेट समिट, किस क्लाइमेट समिट का पूरा दुनिया पालन कर रहा है? 21 का। 21 कहां हुआ था? पेरिस में हुआ था। क्लियर है? तो दोस्तों करीब करीब इसमें 40 जो है ना वो जो है यहां टाटा कंपनी बनाएगी, टाटा कंपनी, और 16 वहां से आ रहा है तुरंत। ठीक है, स्पेन की कैपिटल मैड्रिड है दोस्तों, करेंसी यूरो है और प्रधानमंत्री हैं पेड्रो सैंचेस। पेड्रो सैंचेस दोस्तों इसके क्या है? Prime minister.
क्लियर है दोस्तों? इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन के चंद्रमा के साउथर्न पोल पर एक चंद्र क्रेटर को किसके नाम पर रखा गया था? बहुत सारे क्रेटर हैं, किसी न किसी नाम से उसको बुलाया जाता है। तो दोस्तों एक ल्यूनर क्रेटर है जिसको किसके नाम से बुलाया जा रहा है? तो दोस्तों वो है मैथ्यू हसन। कौन है? मैथ्यू हसन के नाम पर इस दक्षिणी ध्रुव वाले चंद्र क्रेटर का नाम रखा गया है। ठीक है, ठीक है। मैथ्यू हेंसन एक अश्वेत व्यक्ति थे जो आर्कटिक खोजकर्ता कहे जाते हैं। 1909 में दुनिया के शीर्ष पर पहुंचने वाले पहले लोगों में से एक थे। समझ रहे हैं, आर्कटिका के खोजकर्ता कहे जाते हैं। ठीक है, चलिए, आर्कटिका के खोजकर्ता के नाम पे रखा गया है। दोस्तों बीपीसीएल यानी भारत पेट्रोलियम ने किसके साथ co branded RuPay contactless credit card launch किया है? Co branded contactless credit card launch किया है बीपीसीएल ने। तो दोस्तों ये किसके साथ किया है बीपीसीएल ने? आपके एसबीआई के साथ किया है, एसबीआई कार्ड के साथ, क्योंकि एसबीआई तो क्रेडिट कार्ड बनाती नहीं है, एसबीआई कार्ड बनाती है, जिसके हेड कौन है? वो कौन है? मो, राव मोहन राव अमारा, ऐसे नाम है, मोहन राव अमारा। और इसका भी हेडक्वार्टर मुंबई में भी नहीं है, इसका हेडक्वार्टर है गुरुग्राम में। दोस्तों बीपीसीएल की बात करें तो बीपीसीएल अभी एक डेबिट कार्ड भी लॉन्च कर रहा है, को ब्रांडेड डेबिट कार्ड। ये तो क्रेडिट कार्ड है, वो डेबिट कार्ड भी को ब्रांडेड लॉन्च कर रहा है रुपे का, NCMC national common mobility card. वो किसके साथ कर रहा है? वो कर रहा है दोस्तों बैंक ऑफ बड़ौदा के साथ। किसके साथ कर रहा है? बैंक ऑफ बड़ौदा के साथ कर रहा है। ठीक है, क्लियर है। बीपीसीएल ने दोस्तों फ्यूल कार्ट के साथ मिलकर के, किसके साथ मिलकर के? फ्यूल कार्ट के साथ मिलकर के एक 63 चलता फिरता डिस्पेंसर भी बनाया। ठीक है, क्लियर है। उसके बाद दोस्तों अगर हम लोग बात कर रहे हैं, अगर हम लोग बात करें कि यहाँ पे बीपीसीएल के हेड, तो बीपीसीएल के हेड का नाम नहीं पूछा था, अरुण कुमार सिंह है, लेकिन वो एग्जाम में नहीं पूछा था, वो बस ऐसे ही वायरल हो गया आरआरबी में कि आरआरबी पीओ में कि बीपीसीएल का हेड पूछा गया, बीपीसीएल का हेड पूछा गया, किसी ने फेंक दिया होगा कमेंट में। अब वो एक चैनल से दूसरा चैनल कॉपी करता गया और एक झूठ सच हो गया कि बीपीसीएल का हेड पूछा था, तो बीपीसीएल का हेड नहीं पूछा था, लेकिन दो दिन तक खूब वायरल रहा ये। ठीक है, भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड ने एसबीआई कार्ड के, एसबीआई कार्ड ये तो हम लोग ने पढ़ लिया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। किस राज्य के काजा में दुनिया के सबसे ऊंचे इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन का उद्घाटन किया गया? दुनिया का world's highest electric vehicle charging station, highest, दुनिया के सबसे अधिक ऊंचाई पर इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन। जो इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन होगा वहां इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्ज हो जाएगी। इलेक्ट्रिक व्हीकल फ्रेंडली आपका नेशनल हाईवे कौन सा बन गया? चंडीगढ़ दिल्ली नेशनल हाईवे बन गया। इलेक्ट्रिक व्हीकल सिटी कौन सा बन गया? केवड़िया बन गया। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है? तो भाई साहब, तो यहां पे जो है ये अगर कुछ भी हाईएस्ट ऊंचा ये सब कुछ भी आता है ना, तो हम लोग जो है या तो हिमाचल पहुंच जाते हैं और या तो हम लोग लद्दाख पहुंच जाते हैं। क्या पहुंच जाते हैं? या तो यहाँ पे ये देखिए चार्जिंग स्टेशन भी यहाँ पे है, यहाँ पे कुछ लोग चार्ज भी कर रहे हैं। हमको लग रहा है ओला वाली गाड़ी है क्या जो चार्ज कर रहे हैं। तो हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति जिले के काजा में दुनिया का सबसे ऊंचा इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशन बनाया गया। दोस्तों अब सोचो यहीं से थोड़ा सा और आगे चलेंगे तो आपको लद्दाख मिल जाएगा, इसी से आगे चलेंगे तो लद्दाख मिल जाएगा। कैसे दोस्तों? एक बहुत बड़ा सुरंग बना है जिसका नाम है अटल टनल, जिसे कि रोहतांग टनल कहा जाता है। रोहतांग पास पे ये बना है, रोहतांग टनल कहा जाता है। भारत का सबसे लंबा नेशनल हाईवे टनल है। टनल नहीं है, टनल तो आपका श्यामा प्रसाद मुखर्जी वाला है, जम्मू कश्मीर वाला। ये सबसे लंबा नेशनल हाईवे टनल है जिसे अटल जी ने बनवाना शुरू किया था। तो ये दोस्तों लाहौल स्पीति को जोड़ता है किससे? हिमाचल प्रदेश के मनाली। मनाली जाते हैं तो आप रोहतांग जाते हैं ना, तो दोस्तों ये जो है मनाली से लाहौल स्पीति को जोड़ता है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछ चुका है कि ये किससे किसे जोड़ता है आपस में। ठीक है, क्लियर है, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। इसके बाद दोस्तों अगर हिमाचल प्रदेश की बात करें दोस्तों तो राजधानी है शिमला, ग्रीष्मकालीन, धर्मशाला है शीतकालीन। जयराम ठाकुर इसके जो मुख्यमंत्री हैं, राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर राज्यपाल है। सर्वाधिक हिंदू परसेंटेज वाला ये राज्य है दोस्तों, तो राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर, तीनों हिंदू, तीनों कहाँ है? वहां पे हैं। पिन घाटी राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों, ग्रेट हिमालयन राष्ट्रीय उद्यान है, खीर गंगा राष्ट्रीय उद्यान है, सिंबल बाड़ा राष्ट्रीय उद्यान है, ग्रेट हिमालयन राष्ट्रीय उद्यान है और रोहिला राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों। और कौन कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है? बस ग्रेट हिमालयन, पिन वैली, रोहिला और सिंबलबाड़ा।
बहुत बढ़िया। तो ये सारे जो है राष्ट्रीय उद्यान यहाँ पर हैं। राजकीय पशु इसका है दोस्तों हिम तेंदुआ। हिम तेंदुआ यानी स्नो लेपर्ड, और स्नो लेपर्ड तो शायद लद्दाख ने भी बनाया है ना, लद्दाख ने भी स्नो लेपर्ड बनाया है ना, लद्दाख ने बनाया है कि सिक्किम ने बनाया है बताइएगा। चलिए आपको एक क्वेश्चन दे देते हैं। लोकसभा सीटें चार है, लोकसभा सीटें चार है, लोकसभा सीटें दोस्तों इसकी कितनी है? चार। क्लियर है? चलिए दोस्तों, which state which state will host the men's hockey junior world cup? पुरुषों के हॉकी जूनियर विश्व कप की मेजबानी किस राज्य में की जाएगी? किस राज्य में की जाएगी दोस्तों इसकी मेजबानी? तो इसकी मेजबानी दोस्तों उड़ीसा में की जाएगी। ठीक है, उड़ीसा में हॉकी के सारे टूर्नामेंट होते हैं दोस्तों। उड़ीसा के नवीन पटनायक जी ने अभी मेंस हॉकी टीम और आ, महिला हॉकी टीम को 10 साल के लिए स्पॉन्सरशिप भी किया है। जब सहारा ने बेसहारा किया था तो इन्होंने पैसा दिया था, इन्हीं के पैसे से दोस्तों वो दोनों सेमीफाइनल में पहुंचे हैं। और इनको दोस्तों इतना जो है इससे प्रेम है कि दोस्तों जो सीनियर वर्ल्ड कप की मेजबानी भी कर चुका है 2018 में, और इसी कलिंग स्टेडियम में किया था, इसी कलिंग स्टेडियम में किया था दोस्तों। ठीक है, क्लियर है। उड़ीसा उत्तर प्रदेश दोनों ने मांगी थी होस्टिंग, लेकिन नेशनल टीम का प्रायोजक होने की वजह से और एक्सपीरियंस होने की वजह से दोस्तों उसको जो है इसकी जो है कार्यभार दिया गया। जबकि 2016 में लखनऊ में भी जूनियर हॉकी विश्व कप हो चुका है, लेकिन यह सीनियर करा चुका है। और इसके पास एक और जगह बन गई है जो राउरकेला में ये भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम बना रहा है आपका, जिसे कहते हैं बिरसा मुंडा स्टेडियम। बिरसा मुंडा स्टेडियम दोस्तों ये बना रहा है, जिसकी कैपेसिटी है आपकी बीस हजार लोगों की। किसकी? बीस हजार लोगों की कैपेसिटी है, बीस हजार लोगों की क्या है कैपेसिटी। क्लियर है। उड़ीसा की आधिकारिक भाषा उड़िया है। उड़ीसा का राज प्रभु राज्य पशु दोस्तों सांभर है और राज्य फूल जो है अशोक है। ठीक है, और लोकसभा की सीटें दोस्तों 21 है, 21, 21, ओके क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों। आई अच्छा, उड़ीसा में ही दोस्तों ये आपका दुनिया का सबसे लंबा बांध भी है, Hirakud dam, Hirakud dam, okay clear है। रज पर्व भी यही मनाया जाता है, बिल्कुल बिल्कुल सही जवाब है आप। आईपीएल की किसी एक टीम के खिलाफ 1000 रन बनाने वाले पहले बल्लेबाज निम्न में से कौन से बन गए?
कोहली तो ऑप्शन में ही नहीं है, तो क्या करोगे? जो कोहली नहीं है तो रोहित शर्मा, ओ मतलब तुम्हें पता है कि इतने लोग तो खेल नहीं रहे हैं, तो सही है भैया रोहित शर्मा। रोहित शर्मा आज अपनी टीम को हारते हुए देख रहे थे, उनकी टीम को विराट कोहली ऑल आउट कर रहे थे। तो दोस्तों हैट्रिक भी आज मार दिया, कौन से पटेल थे उन्होंने जो है भाई साहब हैट्रिक भी मार दिया रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के, बहुत अच्छा स्लोअर यॉर्कर डाल रहे थे। तो दोस्तों यहां पर रोहित शर्मा ने कोलकाता नाइट राइडर के खिलाफ 1015 रन बनाए, कोलकाता नाइट राइडर के खिलाफ। रोहित शर्मा मुंबई इंडियन के कप्तान हैं और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद टी ट्वेंटी की कप्तानी भी इन्हीं को मिलने वाली है। ठीक है, विराट कोहली ने 10,000 रन टी ट्वेंटी करियर बनाए, वेरी गुड। मिताली राज ने 10,000 रन बनाए महिलाओं में वनडे में और 20,000 रन ओवरऑल में बना दिए मिताली राज ने। ठीक है, क्लियर है। ऑडियो बुक शीर्षक जंगलनामा किसके द्वारा लिखी गई? ऑडियो बुक टाइटल जंगलनामा दोस्तों किसके द्वारा लिखी गई है? ये अमिताभ घोष के द्वारा लिखी गई, अमिताभ घोष के द्वारा लिखी गई स्टोरी ऑफ द सुंदरबन। और सुंदरबन जो दोस्तों ये है, ये डेल्टा जो दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा है। ज्ञानपीठ अवार्ड विनर हैं दोस्तों अमिताभ घोष और साहित्य अकादमी अवार्ड विनर भी हैं। ठीक है, क्लियर है, चलो वेरी गुड। दोस्तों who will launch national digital health mission? National digital health mission कौन लॉन्च करेगा दोस्तों? नरेंद्र मोदी जी। नरेंद्र मोदी जी देखिए अमेरिका से आए, अमेरिका से आते ही नए वाले संसद भवन को देखने चले गए, कंस्ट्रक्शन कि कैसा चल रहा है। कुछ व्हाइट हाउस में देख के आए होंगे कि यार ये चीज हम लोग अपने यहाँ भी बनाएंगे। अब आते ही भाई अमेरिका से आए, कहीं ये यहाँ ऐसे बनाओ ऐसे बनाओ, पूरा इंस्ट्रक्शन दे रहे थे कि नक्शा दिखाओ नक्शा। अब वो नक्शा वक्शा दिखाए, अब उनको जो लग गया कि ऐसा ही बनाएंगे जैसे व्हाइट हाउस में बना है। व्हाइट हाउस में देख क्या उनको अच्छा लगा होगा, अब वो जो है कि इंस्ट्रक्शन दे दिए, ठीक है ऐसे बनेगा। अमेरिका से मतलब आते ही सीधे पहुंच गए। दोस्तों नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन का ऐलान जो है यहाँ पे किया गया है। अब क्यों किया गया अभी आगे हम लोग इस पर चर्चा करेंगे, क्यों किया गया national digital health mission. This scheme is to create a digital health system at the national level. Through this, patient will be able to keep their health record safe and share it with doctor and health institution of their choice. वो अपने पसंद के डॉक्टर और हेल्थ इंस्टीट्यूशन को अपना हेल्थ रिकॉर्ड दिखा सकेंगे। उस पेशेंट का हेल्थ रिकॉर्ड पूरा का पूरा रखा जाएगा एक जगह पे।
भारत सरकार ने पहली बार भारत और किस देश की कॉन्सुलर वार्ता की मेजबानी। लोग ना एक तो फाइल लेके घूमते हैं अगर कोई गंभीर रोग हो गया, छोटे रोग में तो फाइल भी नहीं रखते कि हमको क्या क्या कब कब हुआ है, कुछ को कभी भूल भी जाते हैं कि हमको क्या क्या हुआ था। भारत सरकार ने पहली बार भारत और किस देश की काउंसलर वार्ता की मेजबानी की है दोस्तों? तो भारत और यूके ने दोस्तों ये वार्ता की है। भारत और यूके ने दोस्तों ये वार्ता की। यूके के जो फाइनेंस मिनिस्टर है ऋषि सुनक है, होम सेक्रेटरी हैं आपकी प्रीति पटेल, और प्रधानमंत्री हैं बोरिस जॉनसन। और जी सेवन की जो मीटिंग हुई थी वो दोस्तों लंदन में हुई थी। कहां पे हुई थी? लंदन में हुई थी। <laughs> और जी ट्वेंटी में ग्लोबल कॉरपोरेट टैक्स की बात की गई है, की गई थी कि 15% ग्लोबल कॉरपोरेट टैक्स रखा जाए, ग्लोबल कॉरपोरेट टैक्स 15% रखा जाए, इसकी भी बात की गई है। जी सेवन में मोदी जी आमंत्रित किए गए थे, क्या नाम रखा गया था? बिल्डिंग बैक फ्यूचर। ठीक है, क्लियर है। चलिए, इस बार यूके में जी सेवन समिट हो रहा है, अगली बार जर्मनी में, फिर जापान में, फिर इटली में होगा दोस्तों। यूके में महात्मा गांधी के नाम से कॉइन जारी किया गया था, महात्मा गांधी जी के नाम से मूर्ति जारी की गई थी जॉर्जिया में। और बैटल ऑफ सारागढ़ी के आ, स्मारक के रूप में दोस्तों यूके में जो है उस बैटल के लिए स्मारक जो है अभी जो है वहां पे ओपन किया गया है, एक स्मारक बनाया गया है। ठीक है, क्लियर है, बहुत बढ़िया। देखो एक बात बता दें, भारत और यूके का 2030 का वो जो है वो चल रहा है, क्या कहते हैं, ट्रेड एग्रीमेंट, कि 2030 तक ट्रेड एग्रीमेंट। और यूके की अभी एक डेटा ने कहा था कि 2000 अभी आठवें पोजीशन पे भारत सबसे बड़ा इंपोर्टर है, 2030 तक ये चौथे नंबर का सबसे बड़ा इंपोर्टर हो जाएगा और 2050 तक तीसरे नंबर का सबसे बड़ा इंपोर्टर हो जाएगा। यूके इसीलिए भारत से रिलेशन बनाना चाहता है। अब भारत को वो उसने जो है कि सेब एक्सपोर्ट किया है, जबकि सेब हमारे यहाँ है लेकिन हमने एक्सपोर्ट कराया, चलो ठीक है भेज दो। हमने उसको जो है जर्दालू आम एक्सपोर्ट किया है। तो मतलब कि आपस में चीजें एक्सचेंज हो और हम लोग जो है एक दूसरे से चीजें जो है एक्सचेंज करें, फिर तो जो बड़ा चुंबक होगा वो खींचेगा ही, बड़ा चुंबक भारत ही होगा, है ना, समझ गए। मुद्रा पाउंड है, राजधानी लंदन है, इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर है यहाँ पे लंदन में, एचएसबीसी बैंक का हेडक्वार्टर है, और दोस्तों कॉमनवेल्थ नेशन का भी हेडक्वार्टर है।
जर्दालू आम भागलपुर बिहार का है, शिवानी के घर का है। दोस्तों भारतीय सेना के लिए कितने Arjun tank M K one A का हैवी व्हीकल फैक्ट्री चेन्नई को इसका ऑर्डर दिया गया? How many Arjun tank M K one A heavy vehicle factory Chennai has been ordered for the Indian army? तो दोस्तों 118 अर्जुन टैंक का ऑर्डर दिया गया दोस्तों, अर्जुन टैंक का ऑर्डर दिया गया, ठीक है। इसमें 7,523 करोड़ रुपए खर्च होंगे, ठीक है। इसके लिए दोस्तों जो ऑर्डर दिया गया हैवी व्हीकल फैक्ट्री चेन्नई को ऑर्डर दिया गया। किसे दिया गया? हैवी व्हीकल फैक्ट्री चेन्नई को। ऐसे ही दोस्तों जब वंदे भारत एक्सप्रेस बनी थी ट्रेन 18 या विस्टा डोम क्रोच कोच बना था ट्रेन का, तो वो भी चेन्नई के इंटीग्रल रेल कोच फैक्ट्री में ही बनी थी। चेन्नई सरकार ही दोस्तों डेनमार्क के साथ मिलकर एनर्जी आइलैंड बना रहा है मन्नार की खाड़ी में। कौन? डुंगोंग कंजर्वेशन रिजर्व भी दोस्तों वहीं पे मन्नार की खाड़ी के बगल में, राम सेतु के बगल में, पाक स्ट्रेट में बन रहा है, पाक जल संधि, पाक घाटी में बन रहा है। इसी चेन्नई में दोस्तों टाटा ने अपना मोबाइल बनाना शुरू किया है, ओला ने अपनी फैक्ट्री डाली है। चेन्नई की कन्याकुमारी इकोनॉमिक कॉरिडोर बन रहा है। एशियन डेवलपमेंट बैंक ने 484 मिलियन डॉलर का लोन दिया हुआ है चेन्नई को। चेन्नई में रेडमी ने भी दोस्तों अपनी टीवी स्टिक बनानी शुरू की है, ठीक है। बात समझ में आ रही है। चेन्नई फॉरेन टूरिस्ट को, यानी कि आपका तमिलनाडु फॉरेन टूरिस्टों को अट्रैक्ट करने में सबसे नंबर वन पे रहा है, ठीक है। स्टालिन यहाँ के मुख्यमंत्री हैं दोस्तों। राज्यपाल तमिलनाडु के कौन है? आर एन रवि हैं, जिनको नागा लोगों ने कहा था कि हम वार्ताकार के रूप में नहीं रखेंगे, तो नागालैंड का राज्यपाल उनको हटाया गया और उनको जो है आ, नागालैंड के वार्ताकार के रूप में भी हटाया गया और उन्हें साउथ भेजा गया और साउथ वाले बनवारी लाल पुरोहित को भेजा गया पंजाब में। पंजाब और चंडीगढ़ का वो काम संभालने। चंडीगढ़ में सबसे बड़ा एयर प्यूरिफायर टावर लगा है। चंडीगढ़ के स्टेशन को ईट राइट सर्टिफिकेट मिला है 5 स्टार। और आनंद विहार और कनाट प्लेस पे भी दोस्तों स्मॉग टावर लगा है। C H U cap C O two capture संयंत्र जो है जमशेदपुर में लगा है। जमशेद जी टाटा सबसे बड़े सदी के फिलेंथ्रोपिस्ट हैं, ठीक है। चलो, पीएफआरडीए किस दिन एनपीएस दिवस मनाता है दोस्तों? तो 1 अक्टूबर को वो एनपीएस दिवस मनाएगा। पीएफआरडीए का हेडक्वार्टर दिल्ली में है। पीएफआरडीए ने कहा है कि अब एनपीएस जो है आप डायरेक्ट पीएफआरडीएस खरीद सकते हैं, जैसे आरबीआई से आरडीजी अकाउंट के थ्रू आप गवर्नमेंट सिक्योरिटीज खरीद सकते हैं।
दोस्तों एनपीएस दिवस जो है एक अक्टूबर को मनाया जाता है। सुप्रदीप बंदोपाध्याय पीएफआरडीए के हेड है। एनपीएस में एंट्री एज दोस्तों पैंसठ से सत्तर कर दी गई, एग्जिट एज पचहत्तर कर दी गई है। एनपीएस में सरकारी बैंकों में जो कंट्रीब्यूशन एम्प्लॉयर करता था दस परसेंट का, वो बढ़ा के चौदह परसेंट कर दिया गया, चौदह परसेंट कर दिया गया, ठीक है। बाबूजी सर मैंने आपकी क्लास का नोट बनाया था, कल मैंने एक ग्रुप में डाला तो सब मुझसे पूछ रहे थे कि भाई कहाँ से पढ़ते हो। देखो ये तो बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है टेलीग्राम पे भी लिख रहे हैं और आप लोग भी बताते हो कि जब आप लोग अपने दोस्तों से कहते हो तो वो पूछते भाई कैसे पढ़ रहे हो इतना एक ही चीज़ पे फैक्ट। तो यार ये सब आप लोग पढ़ रहे हो, याद रख रहे हो, मेहनत है आपकी, है ना, सब आप लोग की मेहनत है, ये सबको नसीब नहीं होता है, है कि नहीं। पीएफआरडीए आजादी का अमृत महोत्सव मना रहा है और सब लोग आजादी का अमृत महोत्सव मना रही है, भी कुछ पचहत्तर वाला काम करेंगे एक अक्टूबर को। दोस्तों by what percentage has the central government reduce the patent fees? Patent fees educational institution के लिए सरकार ने कितना कम किया है ताकि रिसर्च को आगे बढ़ाया जा सके। रिसर्च को प्रमोट करने के उद्देश्य से एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को जो पेटेंट फीस होती है, जब आप कुछ नया यूनिक बनाते हो, आविष्कार करते हो तो पेटेंट कराते हो, तो उस पेटेंट फीस को दोस्तों कितना कम किया है? अस्सी परसेंट कम किया है। कितना कम किया है? अस्सी परसेंट दोस्तों कम कर दिया, ठीक है, क्लियर है, बहुत बढ़िया। दोस्तों ऐसे ही राजस्थान भी एक कानून ला रहा है, बाल विवाह कर लिए रजिस्ट्रेशन कराने का जो है कि एक कानून ला रहा है, क्लियर है। किस राज्य के पूर्व राज्यपाल वाई एस डडवाल जी का निधन हो गया दोस्तों? तो ये जो है आपके अरुणाचल प्रदेश, जो सबसे कम पॉपुलेशन डेंसिटी वाला स्टेट है, अरुणाचल वेस्ट से किरण रिजिजू जी आते हैं, लॉ एंड जस्टिस मिनिस्टर। उसके ये थे दोस्तों दिल्ली पुलिस कमिश्नर भी थे। दिल्ली पुलिस कमिश्नर इस समय राकेश अस्थाना जी, ठीक है, इस समय राकेश अस्थाना जी जो बीएसएफ के हेड थे, और बीएसएफ के हेड है पंकज सिंह, जिनके पिताजी तीस साल पहले प्रकाश सिंह भी बीएसएफ के हेड थे। जिस दिन पंकज सिंह का बीएसएफ में अपॉइंटमेंट हुआ उस दिन आईटीबीपी के हेड संजय अरोड़ा का भी अपॉइंटमेंट हुआ, और उस दिन bureau of police research and development Balaji Srivastava का भी अपॉइंटमेंट हुआ, ठीक है। दोस्तों ऑनलाइन गेमिंग और गैम्बलिंग को किसने बंद किया बताओ?
अरुणाचल प्रदेश की राजधानी दोस्तों ईटानगर है। पेमा खांडू इसके मुख्यमंत्री हैं, बीडी मिश्रा इसके राज्यपाल हैं। और बीडी मिश्रा जो है उसके भी हो गए ना मिजोरम के अतिरिक्त प्रभार में, मिजोरम के अतिरिक्त प्रभार भी इन्होंने संभाल लिया। लोकसभा की यहाँ पे दो सीटें, लोकसभा की यहाँ पे दो सीटें, ठीक है, क्लियर है। चेत दोस्तों किसके द्वारा 400 डेज का ट्रेलर जारी किया गया? 400 डेज का ट्रेलर दोस्तों किसके द्वारा जारी किया गया? चेतन भगत जी के द्वारा जारी किया गया, ठीक है। ये इनकी जो है इस कौशल नोवेल सीरीज में ये इनका तीसरा जो है नॉवेल है, तीसरा नॉवेल है दोस्तों, ठीक है। एक रूम नंबर 105 ऐसे करके, एक वन अरेंज्ड मर्डर करके है, और एक दोस्तों ये 400 डेज करके, ये इनकी तीसरी नॉवेल है। वैसे इनकी बहुत सारी नॉवेल है, फाइव पॉइंट समवन पे थ्री इडियट मूवी बन गया, काई पोचे बन गया three mistakes of my life पे, one night at call centre बन गया है, आ, आ, पे बन गया हेलो। तो दोस्तों इनके ऊपर बहुत मूवी, टू स्टेट्स बनी, हाफ गर्लफ्रेंड बनी। सिनेमा में योगदान के लिए इन्हें राष्ट्रीय पुरस्कार भी दिया गया दोस्तों, ठीक है, क्लियर है। तो the girl in room 105 और वन अरेंज मर्डर के बाद कौशल सौरभ श्रृंखला में यह तीसरा उपन्यास है इनका, ओके। दोस्तों किसने आयुष्मान भारत की तीसरी वर्षगांठ के अवसर पर आरोग्य मंथन 3.0 के प्रथम सत्र का उद्घाटन किया है? तो दोस्तों ये किसने किया? मनसुख मंडाविया। मनसुख मंडाविया हेल्थ मिनिस्टर हैं दोस्तों। हेल्थ मिनिस्टर के साथ ये और कौन से मिनिस्टर ये बताइए, ये गुजरात से आते हैं दोस्तों। ये जो है हेल्थ मिनिस्टर हैं, इसके साथ ये कौन से मिनिस्टर? आयुष्मान भारत को दोस्तों पीएम जय योजना भी कहते हैं। क्या कहते हैं? पीएम जय योजना भी कहते हैं, जन आरोग्य योजना भी कहते हैं। दोस्तों 25 सितंबर था परसों, दीनदयाल उपाध्याय जी का बर्थडे था, 25 सितंबर 2018 को ये लागू हुआ था दोस्तों। तो तीसरी वर्षगांठ है इसकी। 23 तारीख को दोस्तों, 23 सितंबर को रांची से इसका जो है अनाउंसमेंट जो है मोदी जी ने किया था, लेकिन लागू 25 सितंबर को हुआ था। 10.74 करोड़ फैमिलीज इसमें कवर होती है दोस्तों। अगर एक परिवार में पांच लोग मान लें तो 50 से 55 करोड़ लोग इसमें जो है कवर होते हैं। देश की 40 से 42 परसेंट आबादी इसमें कवर होती है। 1350 बीमारियां हैं और सबसे इंपॉर्टेंट 5 लाख रुपए का हेल्थ इंश्योरेंस इसमें पर फैमिली मिलता है। 5 लाख रुपए का हेल्थ इंश्योरेंस इसमें मिलता है। स्टॉप टीबी पार्टनरशिप बोर्ड के भी हेड यही हैं दोस्तों, क्योंकि हेल्थ मिनिस्टर है, ठीक है। इसके साथ ये दोस्तों कौन से मिनिस्टर है मैंने पूछा तो ये रामकृष्ण जी ने बताया बिल्कुल कि केमिकल एंड फर्टिलाइजर मिनिस्टर है। बिल्कुल सही जवाब है, बहुत बढ़िया। केमिकल रसायन और उर्वरक मंत्री हैं, बिल्कुल सही जवाब है आपका।
भारतीय सेना 26 से 29 सितंबर तक किस स्थान पर बिजॉय सांस्कृतिक महोत्सव आयोजित करेगी? Where will Indian Army organise Bijoy cultural festival from 26 to 29 September? तो दोस्तों ये जो है बिजॉय से कुछ बंगाली टच आ रहा है और कोलकाता में शुरू हो रहा है और कुछ इस सरेंडर की फोटो भी है, तो कुछ बंगाल में हो रहा है तो कुछ बंगाल का ही हो रहा है। 50 वर्ष हुए हैं दोस्तों किसके? बांग्लादेश की आज़ादी के और 1971 इंडो पाक वार के। दोस्तों वैसे तो 16 दिसंबर को भारत अपना विजय दिवस मनाता है और 26 मार्च को बांग्लादेश वाले आज़ादी का दिन मनाते हैं। तो यहाँ पे 26 से 29 सितंबर तक भारतीय सेना ने ये सांस्कृतिक महोत्सव, और इसकी वजह से ही पाकिस्तान आज भी भारत के टुकड़े करना चाहता है। वो सब नारे लगते हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी में, भारत तेरे टुकड़े होंगे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह, तो वो उसको प्रायोजित पाकिस्तान ही करता है। ऑपरेशन टोपाज चलाता कहीं, उसके दर्द की वजह से उसने कश्मीर में इतना बवाल मचाया, पंजाब में इतना बवाल मचाया, लेकिन कुछ कर नहीं पाया। ठीक है, हाँ, उसने सोचा कि कश्मीर को अलग कर देंगे, जैसे बांग्लादेश को इन्होंने हमसे अलग कर दिया, हम खालिस्तानियों को बोलेंगे कि तुम अपना अलग देश मांगो, जो पाकिस्तान अलग मिल सकता तुमको भी अलग मिलेगा। तो बहुत तरीके का इन्होंने जो है किया था। ठीक है, तो दोस्तों ये याद रखिएगा। ओके, 50 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में भारतीय सेना ने इसे विजय वर्ष के रूप में मनाया है। और यहाँ पे ईस्टर्न कमांड की बात हो रही है कि मुख्यालय की बात हो रही है इंडियन एयरफोर्स के कोलकाता में। दोस्तों Vivek Ram Chaudhari Indian air force के हेड बन रहे हैं एक तारीख से, राकेश भदौरिया 30 तारीख को आपका इस्तीफा दे रहे हैं। और 8 अक्टूबर 1932 को भारतीय वायुसेना दिवस मनाया जाता है, 8 अक्टूबर को। दोस्तों इंडियन एयरफोर्स अभी स्पेन से जो है कि विमान ले रहा है, छप्पन सी टू नाइनटी फाइव विमान ले रहा है। इंडियन एयरफोर्स ने दोस्तों नेशनल हाईवे टू नाइन्टी फाइव पर राजस्थान के बाड़मेर में इमरजेंसी लैंडिंग की नेशनल हाईवे पर, उसके सी नाइनटीन ग्लोब मास्टर ने, उसके सुखोई ने, उसके हेलीकॉप्टर ने लैंडिंग करी है। ठीक है, इंडियन एयरफोर्स एक शेफ टेक्नोलॉजी डेवलप कर के लगा रहा है, डीआरडीओ जोधपुर ने डेवलप किया है, जिससे दुश्मन के रडार जो है उसके एरोप्लेन को नहीं पकड़ पाएंगे। ठीक है, eighty six anniversary, eighty eight anniversary, very good. तो 1932 से जोड़ लो, 88 था, 8 अक्टूबर अभी आने वाला है, वो एट्टी नाइन्थ हो जाएगा। जो 8 अक्टूबर अभी आएगा अगले 9 दिन 10 दिन बाद, वो एट्टी नाइन्थ हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि 1932 है, बत्तीस है और इधर सात हो गया, उधर आठ हो गया ना, तो बत्तीस को भी जोड़ोगे एट्टी नाइन्थ हो जाएगा, ठीक है। जब एनिवर्सरी जोड़ते हैं तो वन प्लस कर देते हैं, जैसे ऐसे मैथ से जोड़ो तो 1947 से 75 2022 में हो रहा है, लेकिन हमने इंडिपेंडेंस की सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी अभी ही मनाई है, क्योंकि यहां से जो है आपका पचहत्तरवां लग गया। क्लियर है? हम्म अभी आठ अक्टूबर से एट्टी नाइन्थ हो जाएगा, अभी नहीं हुआ, अभी एट्टी एट ही है, अभी एट्टी नाइन्थ हो जाएगा अगले हफ्ते से। केवीआईसी द्वारा कहा उड़ीसा का पहला टसर सिल्क प्रोडक्शन सेंटर जो है कि बनाया गया दोस्तों? उड़ीसा का पहला tussar silk yarn production centre Khadi and Gramodyog ने कहां शुरू किया? खादी और ग्रामोद्योग ने कहां शुरू किया है? तो दोस्तों खादी और ग्रामोद्योग ने जो है शुरू किया है इसे कटक में। कहां शुरू किया है मेरे भाई? कटक में। ओके, क्लियर है? चलिए, कटक कहाँ है? उड़ीसा में। उड़ीसा के दोस्तों पुरी में सुदर्शन पटनायक हैं, बहुत बड़े रेत आर्टिस्ट हैं, और पुरी जो है सबसे बड़ा, सबसे पहला हंड्रेड परसेंट जो है तो चौबीसों घंटे सातों दिन पीने योग्य जल देने वाला पहला जो है सिटी बना। उड़ीसा में भुवनेश्वर है जो हंड्रेड परसेंट वैक्सीनेशन वाला पहला सिटी बना है। उड़ीसा में चिल्का झील है दोस्तों, जो सबसे बड़ी खारे पानी की झील है भारत की। उड़ीसा भारत का पहला सुनामी रेडी राज्य, भारत का पहला टायर फायर पार्क यही बना, पहला टायर पार्क कलकत्ता में बना, जहां के दो जो है मिठाइयों को जीआई टैग मिला है बंगाल के। कौन कौन से मिठाइयों को? बंगाल में ममता बनर्जी दीदी जो है ना, ममता बनर्जी दीदी जो है उन वो टाइम्स मैगजीन के हंड्रेड इन्फ्लुएंशियल लोगों में भी आगे, प्रभावशाली लोगों में भी हैं। मोदी जी हैं, आधार पूना वाला, Serum Institute of India Pune वाले, और ये हैं। बात समझ में आ रही है दोस्तों? उस भारतीय खिलाड़ी का नाम बताइए जिसे हाल ही में 2025 तक चार साल के लिए विश्व तीरंदाजी एथलीट समिति के लिए चुना गया है। तो दोस्तों उनका नाम क्या है आपका? देखिए यहाँ पे अभिषेक वर्मा इनका नाम है। क्या नाम है? अभिषेक वर्मा नाम है। दीपिका कुमारी भी तीरंदाजी में है, तीन बार तीन दोस्तों गोल्ड जीता इन्होंने। अभी कहां पे तीन गोल्ड जीता दोस्तों? स्कॉच अवार्ड चार बार मिल चुका, वेस्ट बंगाल को चार बार स्कॉच अवार्ड मिला है ना। वेरी गुड वेरी गुड। तो दोस्तों यहां पे अगर हम लोग बात करें, दीपिका कुमारी वाला क्वेश्चन अभी आरआरबी में पूछा था, तीन बार गोल्ड जीतने वाली। तो दोस्तों वर्ल्ड कप में तीन बार गोल्ड जीतने वाले भारतीय तीरंदाज अभिषेक वर्मा को चार साल के लिए कार्यकाल के लिए विश्व तीरंदाजी की खिलाड़ियों की समिति में चुना गया। ओके दोस्तों, डीपीआईआईटी जिसका नाम है दोस्तों department for promotion of industry and internal trade, इसका फुल फॉर्म भी आ सकता है दोस्तों, क्योंकि बहुत चर्चा में एक डाइपम का फुल फॉर्म आ सकता है, ठीक है।
लेकिन अब क्या बताया जाए, एग्जाम ऐसा हो रहा है कि ना फुल फॉर्म पूछ रहा है, ना ओलंपिक पूछ रहा है, ना पैरा ओलंपिक पूछ रहा है, ना बुक्स पूछ रहा है, ना डेज पूछ रहा है, ना नेशनल, ना इंटरनेशनल, ना यूनाइटेड नेशन, ना तो ना एक भी अपॉइंटमेंट। तो क्या किया जाएगा? आर्चरी में इंडिया को तेरह गोल्ड मिल, पंद्रह गोल्ड मिले, जिसमें तीन गोल्ड दीपिका को मिले। Very good, very good, very good Shivani. तो दोस्तों अगर हम लोग यहां पे फुल फॉर्म देखा जाए तो दोस्तों इसका फुल फॉर्म क्या है? इन्वेस्ट इंडिया के द्वारा ये किया जा रहा है। सॉरी, ये पोर्टल किसके द्वारा शुरू किया जा रहा है? इन्वेस्ट इंडिया और ministry of commerce and industry. Commerce and industry minister कौन है? पीयूष गोयल। पीयूष गोयल 2023 के जी ट्वेंटी के शेरपा भी हैं, जी ट्वेंटी के शेरपा भी हैं, ठीक है। जी ट्वेंटी क्योंकि 2023 वाला इंडिया में होने वाला है, ओके। 2022 वाला इंडोनेशिया में होगा, इस बार इटली में हो रहा है, उसके बाद ब्राजील में होगा। क्लियर है? तो दोस्तों कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्टर हैं पीयूष गोयल, महाराष्ट्र से राज्यसभा के कोटे से आते हैं। टेक्सटाइल मिनिस्टर भी हैं और पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन मिनिस्टर भी हैं, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन मिनिस्टर भी हैं, ठीक है, क्लियर है। चलो तो दोस्तों कहीं ना कहीं अब हम लोग को एनआरए सीईटी की झलक नहीं आ रही है बैंक का एग्जाम देख करके। मतलब एसएससी का सही हुआ, सीएचएसएल सही हुआ, सीजीएल सही हुआ, उसमें बल्कि हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉलिटी की जगह करंट अफेयर पूछ रहा है। और यहाँ पे अब ये एनआरए सीईटी की तैयारी नहीं, आईएएस की तैयारी करवाने लगे। अभी आईएएस लेवल का आ रहा है, मतलब पढ़ाया हुआ तो सब आया कि भाई वो टेन आवर्स से ज्यादा कैश आउट हुआ तो तो उसमें टेन आवर्स या टेन थाउजेंड नहीं पूछ रहा, बैंकिंग टर्म्स पूछ रहा है। इस, इसका पैटर्न आप पकड़ पा रहे हैं, पैटर्न पकड़िए, वो बैंकिंग टर्म्स पूछ रहा है करंट अफेयर में से निकाल के। कैश आउट पूछा उसने, एंड ऑफ डे पूछा। वो आपसे ये नहीं जानना चाह रहा है कि आप डेटा पे कितना जो है कि पकड़ रखते हैं, वो ये देखना चाह रहा है कि आपका इंटरेस्ट बैंकिंग टर्म पे था कि नहीं था। जो मैंने दो दिन से एनालिसिस किया, क्योंकि मेरे को आगे की तैयारी करानी है, मैं इसके पैटर्न को सॉल्व करने की कोशिश कर रहा हूं, पजल को, कि क्या चाह रहा है एग्जामिनर। एग्जामिनर चाह रहा है कि बंदे का इंटरेस्ट बैंकिंग टर्म्स में होना चाहिए। जो करेंट्स में जो बैंकिंग टर्म्स आए हैं उसके बारे में वो ज्यादा जान रहा है कि नहीं जान रहा है, उस टर्म्स के बारे में वो जानता है कि नहीं जानता है जो करंट में आए हैं।
ये मैंने पैटर्न पकड़ा है, आप बताइए कि क्या ये सही पैटर्न मैंने पकड़ा है। और उसके बाद वो ये भी देखना चाह रहा है, जून का करंट अफेयर ज्यादा पूछने का, मई का पूछने का ज्यादा ये क्या लॉजिक है कि ये बंदा जब एग्जाम नहीं था तो भी पढ़ रहा था कि नहीं पढ़ रहा था। ये दूसरा पैटर्न मैंने पकड़ने की कोशिश की उसकी कि जब ये कोई भी एग्जाम नहीं था मई और जून में, तब ये पढ़ रहा था कि नहीं पढ़ रहा था। ये तुक्केबाज पढ़ने वाला तो नहीं सेलेक्ट हो जाएगा गलती से, रेगुलर पढ़ने वाला हमें चाहिए, हमें तुक्केबाज वाला नहीं, ओकेजनल नहीं चाहिए, हमें एक लंबी तैयारी करने वाला बंदा चाहिए, रेगुलर प्रिपरेशन में रहने वाला बंदा चाहिए। ठीक है, तो दोस्तों इसे इन्वेस्ट इंडिया के साथ मिलकर department for promotion of industry and internal trade द्वारा विकसित किया गया। क्योंकि आप देखिए तो हम लोग के Daily Current Affairs से तो सारे क्वेश्चन आए। विधान चंद्र रॉय के स्मरणोत्सव पे हम लोग डॉक्टर्स डे मनाते हैं, एक जुलाई को हम लोग ने इसको डिस्कस किया था। तो वो ये देख रहा है कि एक जुलाई को ये पढ़ रहा था कि नहीं पढ़ रहा था, क्योंकि वो चीजें रैपिड फायर में नहीं आएंगी, लेकिन Daily Current Affairs में सब बातें आएंगी, क्योंकि Daily Current Affairs में हम लोग डिटेल में लेके चलते हैं। वो वो यहां से बंदा उठाएगा। तो अब शॉर्टकट कोई नहीं चला ना, किसी का बूस्टर टोर्नेडो तो और, और ये सब कैप्सूल नहीं काम आ गया ना। वहां पे दोस्तों यहाँ पे ध्यान देना होगा कि Daily Current Affairs पे फोकस करना होगा, Daily Current Affairs पे फोकस करना होगा। उस मंच का नाम बताइए जिसने भारतीय स्टार्टअप और तकनीकी उद्यमियों के लिए प्लेनेटोरियम इनोवेशन चैलेंज लॉन्च किया, प्लेनेटोरियम इनोवेशन चैलेंज लॉन्च किया। Name the platform that launch the planetarium innovation challenge for Indian startup and tech entrepreneurs. तो दोस्तों ये किसने लॉन्च किया? माई जीओवी इंडिया ने। किसने लॉन्च किया दोस्तों? Planetarium innovation challenge, ministry of electronics and information technology. और ये मिनिस्टर कौन है दोस्तों? अश्विनी वैष्णव है, उड़ीसा से चुन के आते हैं, आईआईटी कानपुर के ग्रेजुएट है, पेंसिल्वेनिया यूनिवर्सिटी से एमबीए किया है और आईएएस रिटायर्ड है दोस्तों, रिटायर्ड आईएएस। और अश्विनी वैष्णव कम्युनिकेशन मिनिस्टर भी हैं दोस्तों, टेलीकॉम मिनिस्टर कह सकते हैं, और रेलवे मिनिस्टर भी हैं। ठीक है, क्लियर है दोस्तों। अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो सीबीएसई और इसरो ने मिलकर एक स्पेस चैलेंज भी लॉन्च किया था, अगर आपको याद हो। सीबीएसई और किसने मिलकर के लॉन्च किया था? सीबीएसई और इसरो ने मिलकर स्पेस चैलेंज लॉन्च किया था। ठीक है, किस संगठन ने हाल ही में भारत के पशुधन क्षेत्र का समर्थन करने के लिए पशुपालन और डेयरी विभाग के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किया? किस संगठन ने किया है दोस्तों? तो ये Bill and Melinda Gates Foundation ने किया। Bill and Melinda Gates Foundation दोस्तों गोल्डन गोलकीपर अवार्ड भी देता है और दोस्तों आपका चेंज मेकर अवार्ड भी देता है। चेंज मेकर अवार्ड और गोल्डन गोल मेकर अवार्ड देता है दोस्तों। और इस समय ये लाइव स्टॉक सेक्टर को हमारे बढ़ाने के लिए इसने दोस्तों यहाँ पर एक एमओयू साइन किया है एनिमल हस्बेंड्री और डेयरी प्रोसेसिंग मिनिस्ट्री के साथ। दोस्तों हम लोग डेयरी प्रोसेसिंग में दुनिया में नंबर वन पे हैं। भारत के व्हाइट रिवॉल्यूशन का जनक माना जाता है वर्गीस कुरियन को, जिनका बर्थडे 26 नवंबर को मनाया जाता है। राष्ट्रीय दुग्ध दिवस मिल्क डे भी मनाते हैं हम लोग उनके बर्थडे पर। दोस्तों अमूल कंपनी जो है वो दुनिया में 18वें नंबर की जो है कि ब्रांड भी है अगर डेयरी में देखा जाए तो। अमूल के फाउंडर थे आपके जो है वर्गीस कुरियन साहब, और अमूल के इस समय है ना सोढ़ी साहब, आर के सोढ़ी साहब, जो कई बोर्ड में इस समय मेंबर है, कई जगह पे दोस्तों ये जुड़े हुए हैं। बात समझ में आ रहा है? नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड के हेड कौन है? नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड के हेड कौन है बताइए? अमूल जो है अफगानिस्तान क्रिकेट टीम की स्पॉन्सर भी थी, है कि नहीं? अमूल दूध पीता है इंडिया। अमूल का फुल फॉर्म क्या है? आनंद मिल्क यूनियन लिमिटेड। इसको गुजरात कोऑपरेटिव फेडरेशन के नाम से भी जाना जाता है। फर्स्ट जून को वर्ल्ड मिल्क डे मनाते हैं, very good. National dairy development board के हेड है मिनेश शाह, वेरी गुड। पहले वर्षा जोशी थे, वेरी गुड। दोस्तों नागरिक उड्डयन मंत्रालय के नए सचिव कौन बने? अब देखिए यहां से हम लोग रिवीजन कर रहे हैं, यहां से अब हम लोग रिवीजन कर रहे हैं पीछे की। दोस्तों एयर इंडिया के सीएमडी रा, राजीव बंसल जी को सिविल एविएशन मिनिस्ट्री का सचिव बनाया जा रहा है और इसके मंत्री हैं आपके Jyotiraditya Scindia. Air India Tata Airlines को राष्ट्रीयकृत करके बनाई गई थी और भारत के सबसे पहले पायलट जो थे आपके जेआरडी टाटा, वही इसके हेड भी बनाए गए थे। एयर इंडिया के पहले हेड वो थे, अभी ये हेड ये थे राजीव बंसल जी, अब इन्हें सचिव बनाया जा रहा। क्लियर है?
दोस्तों किस राज्य की विधानसभा ने ऑनलाइन गेम पर प्रतिबंध लगाया? ऑनलाइन गेम या गैम्बलिंग जो भी कह लीजिए, ऑनलाइन गेम भी कह सकते हैं, ऑनलाइन गैम्बलिंग भी कह सकते हैं दोस्तों, आई दोनों में अब ज्यादा अंतर नहीं रह गया। तो ये कर्नाटक ने किया। कर्नाटक के मुख्यमंत्री येदियुरप्पा जी की जगह बसवराज बोम्मई हो गए हैं और थावरचंद गहलोत यहाँ के राज्यपाल हो गए हैं, जो कि कभी सोशल जस्टिस मिनिस्टर थे। सोशल जस्टिस मिनिस्टर अब हो गए हैं आपके आ, आ, क्या नाम है उनका, वीरेंद्र कुमार। क्या हो गए? वीरेंद्र कुमार। और थावरचंद गहलोत जो यहाँ के राज्यपाल हैं कर्नाटक के, वो दोस्तों कभी राज्यसभा में सदन के नेता भी थे जुलाई के पहले। वो अब राज्यसभा में सदन के नेता कौन हो गए? पीयूष गोयल हो गए हैं। और उपनेता कौन हो गए हैं? मुख्तार अब्बास नकवी हो गए। लोकसभा में सदन का नेता तो प्रधानमंत्री होता है, वो राज्यसभा का नहीं, वो लोकसभा का नेता है। तो दोस्तों अगर देखा जाए कर्नाटक की, तो बेंगलोर इसकी कैपिटल है, जिसे ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स में टॉप पे कहा जाता है। इसरो का हेडक्वार्टर है, केनरा बैंक का हेडक्वार्टर है, जन स्मॉल फाइनेंस बैंक का हेडक्वार्टर है, उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक का हेडक्वार्टर है, फिन केयर स्मॉल फाइनेंस बैंक का हेडक्वार्टर है। दोस्तों बेंगलुरु के जैन यूनिवर्सिटी में इस बार का खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम होने वाला है बेंगलुरु में, ठीक है। बेंगलुरु का केम्पेगौड़ा एयरपोर्ट, उसे एक्सीलेंस अवार्ड भी मिला है, उसे जो है आपका क्या कहते हैं वॉइस ऑफ कस्टमर अवार्ड भी मिला है, वॉइस ऑफ कस्टमर अवार्ड भी मिला है। बेंगलुरु में टेस्ला ने भी अपना रजिस्ट्रेशन कराया है। अब क्या हो गया, फोन पे फ्लिपकार्ट क्या हो गया, फोन पे फ्लिपकार्ट क्या हो गया, बताओ पूरी न्यूज बताओ। अच्छा, इन सब का भी हेडक्वार्टर है, ओके। अच्छा, हमने कहा क्या हो गया। तो official slogan together for a shared future has been launched. दोस्तों ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? Together for a shared future, ये जो है दोस्तों ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया है ऑफिशियल स्लोगन? तो विंटर ओलंपिक दोस्तों होने वाला है बीजिंग में 2022 में। क्या होने वाला है? विंटर ओलंपिक होने वाला है 2022 में। तो उसके लिए जो स्लोगन तैयार किया गया together for a shared future. दोस्तों 2022 से अभी साउथ कोरिया को बैन कर दिया गया। साउथ कोरिया को क्या कर दिया गया है? बैन कर दिया गया, ठीक है, क्लियर है। नॉर्थ कोरिया को, सॉरी, साउथ कोरिया ने तो गूगल को बैन कर दिया, नॉर्थ कोरिया क्योंकि समर ओलंपिक में नहीं आया था तो इसलिए उसको बैन कर दिया गया। दोस्तों 2020 का समर ओलंपिक 2020 का जो है आपका टोक्यो में हुआ। दोस्तों 2022 का विंटर ओलंपिक जो है वो आपका बीजिंग में, दोस्तों समर ओलंपिक 2024 का पेरिस में, 2026 का दोस्तों आपका विंटर ओलंपिक 2026 का मिलान में, मिलान यानी इटली में। दोस्तों 2028 का समर ओलंपिक लॉस एंजलिस में, और दोस्तों फिर 2032 वाला जो है ये होगा समर ओलंपिक ब्रिस्बेन में। कहाँ पे? ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में, ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में। ओके, ऐसे ही टोक्यो ओलंपिक का भी स्लोगन ऐसा ही था, फास्टर, हायर, स्ट्रॉन्गर, उसके बाद टुगेदर, ऐसा ही था। क्लियर है? बहुत बढ़िया। दोस्तों इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का हेडक्वार्टर लॉजेन स्विट्जरलैंड में, लॉजेन स्विट्जरलैंड में, और वहीं पे एफआईएच का भी हेडक्वार्टर है। FIH federation of international hockey के हेड नरेंद्र बत्रा जी हैं। Narendra Batra ji international Olympic committee के मेंबर भी हैं और भारतीय ओलंपिक संघ के हेड भी हैं, भारतीय ओलंपिक संघ के हेड है। हाँ, भारतीय हॉकी संघ के नहीं है, वो हैं ज्ञानेंद्रो निंगोबन जो कि आपके मिजोरम के हैं। International Olympic committee Thomas Bach head हैं, बिल्कुल सही बात है। क्लियर है? बहुत बढ़िया। FIH, FIH federation of international hockey. किस बैंक ने वन कार्ड के साथ भागीदारी की है दोस्तों? वन कार्ड के साथ भागीदारी किसने की है? तो वन कार्ड के साथ भागीदारी आपकी किसने की है? फेडरल बैंक ने भी की है। किसने की है? फेडरल बैंक ने की। फेडरल बैंक ने फेडी नाम से भी एक योजना लॉन्च की थी। फेडरल बैंक के हेड हैं Shyam Srinivasan, banker of the year है। और दोस्तों अलुवा कोची केरल में इसका हेडक्वार्टर है। फेडरल बैंक में इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन जो कि वॉशिंगटन में हेडक्वार्टर है, वर्ल्ड बैंक की शाखा है। हाँ बिल्कुल विजय, वन कार्ड के साथ एक और बैंक ने किया है, उसने 4.99% शेयर भी इसमें खरीदा है। और योर परफेक्ट बैंकिंग पार्टनर, ये दोस्तों शिवानी ने बताया हेडक्वार्टर। बिल्कुल पतिराम का फिर देखो इंटरनेट स्लो चल रहा है, वो अभी लॉजेन पे ही है, तो पतिराम रिफ्रेश कर लो। और लॉजेन में आपका इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन का भी हेडक्वार्टर है, ठीक है। चलो किस बैंक ने वीजा के साथ दोस्तों समझौता किया? यस बैंक ने दोस्तों। यस बैंक के साथ ये बड़ी ट्रेजेडी है, यस बैंक जिसको लोन देता है वो डूब जाता है। बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन, अनिल अंबानी की कंपनियां डूब गई, अनिल अंबानी को लोन दिया था, इसको क्या पता था डूब जाएगी। दोस्तों cafe cafe coffee day, cafe coffee day वो जो है उसका मालिक आत्महत्या कर लिया कर्जे में डूब के, यस बैंक का पैसा डूब गया। यस बैंक बहुत बड़ी बड़ी कंपनियों को पैसा दी और सब डूब गए। या तो ये मान लो कि डूबी हुई कंपनी को पैसा देता था, जिसको कोई नहीं देता था उसको ये देता था। इसमें अशोक राणा कपूर जो है जेल भी गए, बाईस सौ करोड़ रुपए की उनकी रिकवरी भी हुई। तो इसके साथ बड़ी ट्रेजेडी है। अब इसने दोस्तों मास्टर कार्ड के साथ टाई अप किया तो मास्टर कार्ड को बैन कर दिया सरकार ने। मास्टर कार्ड बैन हो गया तो अब सब वीजा के साथ करेंगे ना यार। भाई रुपए की पहुंच अभी पूरी दुनिया में नहीं है, रुपए को भी कुछ फायदा होगा मास्टर कार्ड के बंद होने से, लेकिन सबसे ज्यादा फायदा वीजा को होने वाला है। अब जिसका इसका टाई अप मास्टर कार्ड से था, अब नए डेबिट कार्ड और नए क्रेडिट कार्ड इश्यू करने के लिए उनको वीजा के साथ पार्टनरशिप करना ही पड़ेगा। तो इसमें केवल यस बैंक हम लोग बोलेंगे तो ये गड़बड़ा हो जाएगा, ठीक है। तो और भी बहुत सारी कंपनियां हैं जिसको यस बैंक ने पैसा दिया था, डूब गए। तो यस बैंक के हेड है प्रशांत कुमार, मुंबई हेडक्वार्टर है। बोर्ड ने पूरा आरबीआई ने एक्वायर किया इसको, एसबीआई ने इसको बचाया। एसबीआई के रजनीश कुमार ने तुरंत बोला हम बचा रहे हैं, सब शेयर खरीदा दस रुपए के रेट पे। यस बैंक, यस मैन एक बुक आई पवन सी लाल की, यस मैन, ठीक है, क्लियर है बिल्कुल। तो वीजा वाला भी समझ लो कि क्यों हो रहा है, मास्टर कार्ड पे नियामक प्रतिबंध की बात। तो ये जो है इसमें भी वीजा का भी बहुत लोग के साथ टाई अप होगा, जैसे वन कार्ड के साथ टाई अप हो रहा है कई बैंक का, वन कार्ड के साथ, वैसे ही वीजा के साथ होगा, वन कार्ड के साथ होगा कईयों का, कईयों का रुपए के साथ टाई अप होगा, कईयों का मास्टर कार्ड के साथ टाई अप होगा। ये न्यूज अब तुम्हें अगले दो चार महीने तक देखने को मिलेगी। इसका वन कार्ड के साथ टाई अप हो गया, इसका वीजा के साथ टाई अप हो गया, इसका जो है रुपे कार्ड के साथ टाई अप हो गया, ये आपको देखने को मिल ही गया, ठीक है। हाँ, तो नौ क्रेडिट कार्ड वेरिएंट का यहां पे टाई अप हुआ। ओके, बात समझ में आ रही है, मोटिव समझ में आ रहा है क्या, न्यूज के पीछे की बात क्या है, न्यूज के पीछे की बात समझ में आ गई। अब आप क्लियर हो जाओगे कि ये क्यों हो रहा है, नहीं तो तुम भी कंफ्यूज होते, ये भी, भी तो ये न्यूज क्या है, अगर ये भी है तो इसमें न्यूज क्या है। तो न्यूज तो ये है कि मास्टर कार्ड बैन हुआ है। दोस्तों जी इंटरटेनमेंट ने किसके का मर्जर किसमें हुआ है दोस्तों, जी इंटरटेनमेंट का मर्जर दोस्तों सोनी पिक्चर में हो गया। तो इन दोनों में से खत्म कौन सा हुआ है?
खत्म कौन सा हुआ है भैया? जी कंपनी खत्म हो गई है, अब वो सोनी बन गई है। जी कंपनी क्या बन गई है? सोनी बन गई, यही ना हुआ है। अब हम पिक्चर पिक्चर नहीं देखते, हमको बता दो। For how many month union government has extended the tenure of Uday Kotak as a non executive chairman of ILNFS. ILNFS का भी दोस्तों घोटाला हुआ था, एनबीएफसी क्राइसिस हो गई थी, जिसके बाद उर्जित पटेल और अरुण जेटली में विवाद हो गया, सेक्शन सेवन विवाद हो गया। ये बोल रहे बारह बैंक को पीसीए लगा पैसा दो, तुम एनबीएफसी को पैसा नहीं दे रहे हो, एनबीएफसी आगे नहीं बढ़ा रही, जीडीपी हमारा गिर गया। तो दोस्तों एनबीएफसी को रिफॉर्म्स के लिए उत्कर्ष तीन साल की योजना चलाई गई थी, तीन साल का रोडमैप आरबीआई के द्वारा, जिसका 2022 में कार्यकाल पूरा हो रहा है। उत्कर्ष उत्कर्ष किसके द्वारा शुरू की जा गई थी, ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है, और किसके लिए शुरू की गई थी, एनबीएफसी रिफॉर्म्स के लिए, ये भी आता है। तो ये आईएलएनएफएस के क्राइसिस के बाद से ही ये सारा प्रकरण शुरू हुआ था एनबीएफसी वाला। आईएलएनएफएस देश के बड़े बड़े प्रोजेक्ट में लगी हुई है, बड़े बड़े सुरंग, बड़े बड़े डैम, बड़े बड़े ब्रिज, बड़े बड़े नेशनल हाईवे, बड़े बड़े प्रोजेक्ट में लगी है। अब अगर प्रोजेक्ट तय समय पे पूरा नहीं होता है दोस्त, तो वो बहुत महंगा हो जाता है और कंपनी को लॉस उठाना पड़ता है। वैसे समझिएगा, आज आप मकान बनवा रहे हैं, बालू जो है मान लो चार हजार रुपए का है, अब उस मकान को बनवाने में अगर दस साल लग जाए तो वो बालू कीमत आठ हजार रुपए हो जाएगी। और आपने टेंडर जो है जब डाला था तब वो उसकी, तो एक सही समय पे चीज बनके तैयार भी हो जानी चाहिए, नहीं तो उसकी कॉस्टिंग लागत बढ़ जाती है। यही आईएलएनएफएस के साथ हुआ, ठीक है। तो ये उदय कोटक साहब जो है एशिया के सबसे अमीर बैंकर हैं, ये कोटक महिंद्रा बैंक के भी हेड है और ये आईएलएनएफएस के भी हेड है, ये आईएलएनएफएस के भी हेड है, ठीक है, क्लियर है, समझ गए। और ये एशिया के सबसे अमीर बैंकर भी हैं। और एक जो है कि कोरोना के समय में कमेटी बनी थी सेक्टर्स के रिफॉर्म्स के लिए, उसके भी हेड थे कि किस कमेटी, किस सेक्टर को कितना जो है छूट देना है, क्या जो है रिस्ट्रक्चरिंग, लोन की रिस्ट्रक्चरिंग होनी चाहिए। दोस्तों FSSAI, food safety and standard authority of India के अध्ययन के मुताबिक भारत किस साल तक औद्योगिक ट्रांसफ्री हो जाएगा? तो दोस्तों या तो आप ये सोचो कि इंडस्ट्रियल ट्रांसफैट फ्री कह लो या कह लो पैकेज्ड गुड्स पर, पैकेज्ड प्रोडक्ट्स जो आ रहे हैं तुम्हारा खाने पीने का, जैसे मैगी, मैगी को एक बार ये बैन किया था एफएसएसएआई, क्योंकि मैगी में एलईडी लेड मिल गया था जो बच्चों के लिए नुकसानदेह होता, पारा, तो इसको बैन किया था। अब दोस्तों एफएसएसएआई ने चंडीगढ़ को ईट राइट सर्टिफिकेट दिया है, five star Chandigarh railway station को, Anand Vihar railway station, Mumbai central railway station, Chhatrapati Shivaji terminus railway station. इसके हेड है रीता टेवटिया।
और इसके जो चेयरमैन हैं और इसके सीईओ जो है वो है अरुण सिंघल, अरुण सिंघल, ठीक है, क्लियर है, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। तो दोस्तों 2022 में जब आजादी की 75वीं वर्षगांठ मनाई जाएगी तो ये भी हो जाएगा, फार्मर्स की इनकम डबल भी हो जाएगी, पार्लियामेंट भी बन के तैयार हो जाएगा, मोदी जी अमेरिका सीधे पहुंच गए वहां पे देखने के लिए क्या चल रहा है, तो बन ही जाएगा। तो दोस्तों 2022 में गगनयान मिशन है, उसके लिए विकास इंजन की एसडीएम मॉडल की परीक्षण हो गया, रोबोट जो है व्योम मित्र तैयार है एकदम, रशिया में चार लोगों की ट्रेनिंग चल रही है, गगनयान मिशन भी हो जाएगा। 2022 तक जो है आप प्रधानमंत्री आवास योजना का डेडलाइन है। तो बहुत सारी चीजों की 2022 आपकी डेडलाइन है। 2023 में NISAR, NASA, ISRO synthetic aperture radar, NASA और इसरो मिलकर के। 2022 में आईएनएस विक्रांत भी जो है कि हवाले हो जाएगा नेवी के। बाबूजी कह रहे हैं कि सर मेरे नाम का पंचायत हो रहा है। देखिए बाबूजी, आपका रेपुटेशन जब आप मीटू कैंपेन में फंसे थे तभी आपका खराब हो गया था, उसके पहले तक आपको हम लोग आ, हम आपके हैं कौन कि बाबूजी, और हम साथ साथ हैं कि बाबूजी की तरह बहुत रिस्पेक्ट करते थे, लेकिन जब लड़कियों ने आपके ऊपर मीटू कैंपेन लगाया तभी से आपका इज्जत खराब हो चुका है। तो अब जो है बाबूजी का इज्जत बचा नहीं है, तो पंचायत करने दो इन लोग को। 2024 तक जो है, क्योंकि बेइज्जती उसकी होती है जिसकी कोई इज्जत, तो बाबूजी कोई इज्जत नहीं बची है तो क्या बेइज्जती होगी, समझ रहे हैं आप मेरी बात। तो 2024 तक दोस्तों सबके पास पीने योग्य घर पर जल हो जाना चाहिए। 2024 तक जल जीवन मिशन तो गोवा ने अचीव कर लिया, अंडमान निकोबार ने अचीव कर लिया, पुडुचेरी ने अचीव कर लिया, तमिलनाडु ने अचीव कर लिया, समझ गए। 2025 तक टीबी हारेगा देश जीतेगा। 2025 तक क्या टीबी हारेगा देश जीतेगा, समझ गए। हाँ, पुडुचेरी तथा अन्य किस राज्य के समुद्र तटों को ब्लू फ्लैग का प्रमाणन मिला है? The beaches of Puducherry and which other state have got the certification of blue flag. तो दोस्तों 10 बीचेस जो है इंडिया के, पहले 8 थी, अब ये 2 जो है और बढ़ गई हैं दोस्तों। 10 बीचेस को जो ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन पर्यावरण मंत्रालय, इन्वायरमेंट मंत्रालय देता है। दोस्तों ब्लू इकोनॉमी किससे रिलेटेड होती है? समुद्र से रिलेटेड होती है ब्लू इकोनॉमी। ब्लू इकोनॉमी किससे रिलेटेड होती है, समझ गए। तो अब टोटल 10 हो गए। पुडुचेरी का हो गया दोस्तों आपका ईडन बीच। कौन सा बीच हो गया? ईडन बीच। बीच की स्पेलिंग सही है ना भाई साहब? स्पेलिंग गड़बड़ होता ही उसका मतलब कुछ और हो जाता है, इसलिए जो है कि स्पेलिंग स्पेलिंग तुम लोग देख लो, हमको नहीं आता ज्यादा। तो इसके बाद एक तमिलनाडु का है, तमिलनाडु का है दोस्तों कोवलम बीच। तमिलनाडु का कौन सा है? कोवलम बीच है, ठीक है, ये को दस को मिल गया, ठीक है, क्लियर है। चलो तो लेटेस्ट वाला आपने याद कर लिया, ओके, बहुत बढ़िया। दोस्तों किस राज्य के चाय गांव में एक चाय पार्क की स्थापना हुई है? तो दोस्तों असम में हुई है, असम के कामरूप जिले में। असम के हेड कौन है दोस्तों? बसवराज मुंबई, और इसके जो है जगदीश मुखी राज्यपाल है जो नागालैंड का अतिरिक्त प्रभार संभाल। असम में राजीव गांधी ओरांग नेशनल पार्क से राजीव गांधी को हटा दिया गया, मतलब नाम हटा दिया गया है। और रायमोना और देहिंग पटकाई दो नए नेशनल पार्क वहां बने, सात नेशनल पार्क हो गए। काजीरंगा, मानस, नामेरी, डिब्रूगढ़, साइखोवा, इसके अलावा जो तुम्हारा ओरांग और ये तुम्हारा रायमोना और देहिंग पटकाई, सात नेशनल पार्क हो गए यहाँ पे। तेरह गार्जियन मिनिस्टर यहाँ पे हो गए भाई साहब, है ना। आसाम में आपका गोरखा लोगों को एनआरसी से बाहर कर दिया गया, विदेशी की टैग से बाहर कर दिया गया, यानी केवल बांग्लादेशी जो है वहां विदेशी के टैग में। दोस्तों आसाम में एकदम गजब का है, वहां पे राज्यों में ही गृह युद्ध चलता है कि तुम्हारा ये है हमारा ये है, बड़ा खतरनाक है भाई साहब। वहां बांग्लादेश से अलग युद्ध चल रहा है, बोडोलैंड अलग है, वहां पे चार जिले बोडोलैंड है। अब उनको बोडो को आधिकारिक भाषा की मान्यता दे दी गई है। बोडो वहाँ की बड़ी खतरनाक जनजाति है जो किसी को बर्दाश्त ही नहीं करती है हमारे यहाँ, अपने यहाँ, मतलब उन्हीं के लिए एनआरसी आया, सीएए आया, सारे तरीके से उनको तुष्टिकरण किया जाता है। तो आसाम में ही दोस्तों काजीरंगा नेशनल पार्क है, एक सिंग वाले गेंडे वाला, जो सैटेलाइट फोन से लैस होने वाला भारत का पहला नेशनल पार्क। ठीक है, क्लियर है, समझ गए? चलिए बहुत बढ़िया। देखो यहाँ पे क्या क्या मिलेगा। चाय बगान में एक ही छत के नीचे रेल, बंदरगाह कनेक्टिविटी, कार्गो, गोदाम सुविधा, चाय पीसने, सम्मिश्रण, पैकेजिंग, सारी जो है फूड प्रोसेसिंग की चीजें यहाँ पर चाय पार्क में मिलेंगी कामरूप जिले में। भाई साहब कामरूप जिले से ज्यादा कामाख्या मंदिर भी यहीं पे है, जो कि आपसे पूछा जा सकता है कामाख्या मंदिर कहाँ पे, कामाख्या मंदिर कहाँ पे, ठीक है। एक हजार करोड़ का बजट दिया, ठीक है, वेरी गुड। कौन नए वायुसेना के प्रमुख के रूप में नियुक्त हुए हैं दोस्तों? तो विवेक राम चौधरी जी नियुक्त हुए हैं दोस्तों। बिपिन सिंह रावत जी सीडीएस हैं, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ है। राकेश भदौरिया दोस्तों एयर चीफ हैं अभी तीस सितंबर तक। करमवीर सिंह तो दोस्तों नेवी चीफ हैं। मनोज मुकुंद नरवणे दोस्तों जनरल हैं, आर्मी चीफ हैं, ठीक है। विवेक राम चौधरी अभी डिप्टी चीफ है, अभी डिप्टी चीफ है, एक अक्टूबर को बन जाएंगे दोस्तों ये चीफ, यही राइट आंसर है, ठीक है।
30 सितंबर को ये जो है सेवानिवृत्ति के बाद पदभार संभालेंगे, 30 सितंबर को संभाल लेंगे, 30 सितंबर को संभाल लेंगे। न्यूज पे नजर बनाए रखना 1 अक्टूबर के एग्जाम वालों। किसे Florence Nightingale, national Florence Nightingale 2020 award मिला है? दोस्तों नेशनल फ्लोरेंस नाइटिंगेल जो अवार्ड मिला है वो मिलिट्री नर्सिंग सर्विस की उप महानिदेशक ब्रिगेडियर एसवी सरस्वती जी को मिला है। किसकी? मिलिट्री नर्सिंग सर्विस की उप महानिदेशक, इन्हें नेशनल फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड मिला जो भारत का सर्वोच्च अवार्ड है। केवल फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड अगर बात की जाए, फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड नेशनल नहीं, तो फिर वो जो है तुम्हारी वो घावली जी जो है गुजरात वाली, ठीक है, क्लियर है, वेरी गुड। चलो वो भानुमति घावली घी, घीवाला क्या नाम है उनका, गुजरात की है, उनको मिला। किस राज्य के द्वारा, राज्य सरकार द्वारा इलेक्ट्रॉनिक पार्क बनाया जाएगा? इलेक्ट्रॉनिक पार्क, इलेक्ट्रॉनिक पार्क कहाँ बनाया जाएगा? नोएडा के जेवर एयरपोर्ट के पास। नोएडा के जेवर एयरपोर्ट को ज्यूरिक की मदद से बनाया जा रहा है। और नोएडा के जेवर एयरपोर्ट से दोस्तों नोएडा फिल्म सिटी तक एक पॉड टैक्सी सेवा भी शुरू की जा रही है। यहीं पर नोएडा जेवर एयरपोर्ट के ठीक बगल से यमुना एक्सप्रेस वे जाती है दिल्ली से आगरा तक के लिए, और इसी यमुना एक्सप्रेस वे पर पुलिस यूनिवर्सिटी भी बनाई गई है। रेलवे यूनिवर्सिटी दोस्तों वडोदरा में है और रेलवे म्यूजियम जो है वो हुब, हुबली में, हुबली जो है वो कर्नाटक में। दोस्तों सभी फॉर्मेट को मिलाकर बीस हजार रन बनाने वाली दुनिया की पहली महिला क्रिकेटर मिताली राज हैं। दस हजार रन इन्होंने केवल वनडे में बनाए। एम्ब्रेन की ब्रांड एम्बेसडर दोस्तों दिशा पटानी बन गई, कीर्ति सेनन वंडर सेफ की बन गई, कैटरीना कैफ शुगर फ्री की बन गई हैं, बबलगरी की प्रियंका चोपड़ा बन गई हैं, जो है लवलीना बोरगोहेन जो है आसाम की पहली जो है कि ओलंपिक विजेता है, वो आसाम की समग्र शिक्षा अभियान की बन गई है। राजस्थान की अवनी लेखरा बन गई है, वंदना कटारिया उत्तराखंड की चाइल्ड एंड वेलफेयर की बन गई हैं, इंडियन आइडल विजेता पवनदीप बन गए हैं उत्तराखंड के संस्कृति मंत्रालय के, पीआर श्रीजेश बन गए हैं केरल एडवेंचर टूरिज्म के, ठीक है, और अनअकेडमी के बन गए हैं, और पेटीएम फर्स्ट गेम के सचिन तेंदुलकर, होम लेन के बन गए हैं महेंद्र सिंह धोनी, समझ गए। और रवि दहिया के नाम से महाविद्यालय दिल्ली में जो है नाम बदल गया। पुणे स्टेडियम का नाम तीरथ चोपड़ा के नाम से, टाटा एआईजी के हेड।
अरे ब्रांड एम्बेसडर, और आरबीआई के धोखाधड़ी वाले के भी brand ambassador Neeraj Chopra, Vivek Sagar Indian hockey team के प्लेयर जो है कि वो बन गए एमपी में डीएसपी, और मणिपुर साइखोम मीराबाई चानू बन गई मणिपुर में एएसपी, है ना। और मणिपुर के साथ वो एमवे इंडिया की ब्रांड एम्बेसडर बन गई हैं, और वो साथ में बन गई हैं एडिडास की stay and play, stay and play की, ठीक है। और अमित रोहिदास हॉकी टीम के प्लेयर जिनको कि अभी उड़ीसा ने अपना जो है अवार्ड दिया है, बीजू पटनायक अवार्ड, ठीक है, क्लियर है। फिनो के कालीन भैया, वेरी गुड। स्मृति मंधाना और Rani Rampal Equitas small finance bank के। कार ट्वेंटी फोर के धोनी, वेरी गुड। अमेज के कोहली, वाह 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 वाह। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के सचिन तेंदुलकर, पीएनबी के विराट कोहली। अच्छा, एक दूसरे को ब्लॉक करने से क्या होता है, एक दूसरे के मैसेज एक दूसरे लोग नहीं पढ़ पाते हैं, क्योंकि मैं ब्लॉक करूंगा तो तुम दोनों <laughs> गायब हो जाओगे। तो ब्लॉक ब्लॉक पिताजी के सामने नहीं खेलते हैं। <laughs> RuPay NCMC co branded debit card launch करने के लिए किस बैंक ने बीपीसीएल के साथ भागीदारी की है? बैंक ऑफ बड़ौदा ने की है। बैंक ऑफ बड़ौदा दोस्तों 80 डिजिटल पेमेंट स्कोर में इसने टॉप किया है, डिजिटल पेमेंट में, ठीक है, क्लियर है, समझ गए। तो दोस्तों यहां पर अगर देखा जाए भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण द्वारा खोजे गए स्ट्रोफोडस जैसलमेरेंसिस नामक नई प्रजाति के हाइबोडोंट शार्क के दांत कहां खोजे गए? इसका नाम कहां पे फंसा है समझना, समझना, जैसलमेर, जैसलमेर में मिला है तो जैसलमेरेंसिस इसका नाम ही रख दिया गया, इस शार्क के दांत यहां पे मिले। बात समझ में आ गई, क्लियर है, चलो वेरी गुड वेरी गुड, बहुत बढ़िया, जैसलमेर यहाँ पे आंसर हो गया। अच्छा एक बात बताओ, ये भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण मतलब यहाँ इंग्लिश नहीं लिखा है, पतिराम नहीं समझ पा रहे, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है क्या इसका मतलब? इसका मतलब जियोलॉजिकल सर्वा, जियोलॉजिकल सर्वे, बताओ, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के पहली बार सौ सालों में एक महिला अध्यक्ष बनी, महिला हेड बनी धृति बनर्जी। कौन बनी? धृति बनर्जी बनी, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा, एकदम रिसेंट अपॉइंटमेंट, ताजा ताजा बता रहा हूं, है ना।
क्लियर है? चलो अब दोस्तों यहां पर ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में हमारी रैंकिंग 48 से कितनी हो गई है? 46 हो गई है। कितनी हो गई है? 46 हो गई। भाई टॉपर भी बता दें, आजकल Switzerland, Sweden, US, UK, Korea top five पे है। स्विट्जरलैंड टॉप किया, आजकल टॉपर पूछ रहा है इसके साथ किसने टॉप किया। हे भाई साहब, WIPO द्वारा तैयार किया गया वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर जेनेवा में है, जेनेवा में है, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। फूड सिक्योरिटी इंडेक्स में किसने टॉप किया दोस्तों? गुजरात ने टॉप किया है। गुजरात ने आपका एक्सपोर्ट में भी टॉप किया था। गुजरात बड़े स्टेटों में पहले पे, दूसरे पे केरल, तीसरे पे तमिलनाडु। स्मॉल स्टेट में गोवा पहले पे, मेघालय दूसरे पे, मणिपुर तीसरे पे। यूनियन टेरिटरी में जम्मू कश्मीर पहले पे। यानी कि आपका यहाँ पे फूड से, क्या क्या कहते हैं इसको, फूड सिक्योरिटी इंडेक्स में, फूड सिक्योरिटी इंडेक्स में आपका गुजरात टॉप पे है, गोवा टॉप पे है और जम्मू एंड कश्मीर टॉप पे है। अब बोलो, अब सही है? गोवा बड़े स्टेट, अरे गुजरात बड़े स्टेट में, गोवा छोटे स्टेट में और जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी में टॉप पे। क्लियर है? बात समझ में आ गई? बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का नाइन्थ मेंबर कौन जुड़ गया दोस्तों? ईरान, तेहरान, तोमान। कौन जुड़ गया दोस्तों? ईरान, तेहरान, रियान थी इसकी राजधानी, अरे इसकी करेंसी अब तोमान हो गई है दोस्तों। और इसके हेड कौन बने हैं? इसके हेड रईसी बने, रईसी, इमरान रईसी। और दोस्तों यहाँ पर शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की बात करें 2001 में आई थी, व्लादिमीर नोरो इसके हेड हैं, व्लादिमीर नोरो इसके हेड हैं। और दोस्तों व्लादिमीर नोरो इसके हेड हैं और इसका हेडक्वार्टर बीजिंग में है, शंघाई में नहीं है, बीजिंग में है, चाइना के बीजिंग में। शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की इस बार की मीटिंग तजाकिस्तान की कैपिटल दुशानबे में हो रही है। एस जयशंकर गए थे और मोदी जी ने वर्चुअली हिस्सा लिया था। दोस्तों Shanghai cooperation organisation, Shanghai cooperation organisation का जो इस बार का पीसफुल एक्सरसाइज है, पीसफुल एक्सरसाइज यानी आर्मी एक्सरसाइज, आर्मी एक्सरसाइज ये रशिया के में हो रहा है दोस्तों, रशिया के ऑरेनबर्ग में। और रशिया के ऑरेनबर्ग में यहाँ पे हमारे सीडीएस, भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, तीनों आर्मी के हेड, भारत के पहले chief of defence staff Bipin Singh Rawat जो है दोस्तों जुड़े हैं, बिपिन सिंह रावत जुड़े हैं शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में। क्लियर है? क्लियर है?
एससीओ की न्यूयॉर्क मीटिंग नहीं कैंसिल हुई थी, सार्क की मीटिंग कैंसिल हुई थी ना, सार्क की ना मीटिंग कैंसिल हुई थी जो न्यूयॉर्क में ये लोग इकट्ठा हुए थे, होने वाले थे। क्यों दशरथ क्या कह रहे हो? दोस्तों रशिया के वोल्गोग्रैड में दोस्तों इंदिरा एक्सरसाइज हुआ है, व्लादिवोस्तोक में ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम सबमिट हुआ है, और रशिया के निजीन में दोस्तों जपाड एक्सरसाइज हुआ है, जपाड एक्सरसाइज हुआ है। ओके क्लियर है? क्या हो गया? <laughs> पिंकी सिंह करी sir thank you so much sir, bye take care. अरे तुम्हें मैंने कुछ नहीं बोला, मैं तो ऐसे ही सबको छेड़ता रहता हूँ, सबको चिढ़ाता रहता हूँ, परेशान करता रहता हूँ, इसमें थैंक यू सो मच और ये सब मत करो। हे भगवान, मैं तो तुम लोग को बता रहा था कि तुम लोग ब्लॉक कर नहीं सकते, तो पता नहीं, मुझे पता नहीं हो सकता टेक्निकल जानकारी है कि नहीं है, लेकिन ब्लॉक तो मैं कर सकता हूँ ना, किसी को एडमिन ब्लॉक कर सकता है कि तुम लोग भी ब्लॉक कर सकते हो। मैं ब्लॉक कर रहा हूँ ब्लॉक, तो मैंने कहा तुम लोग थोड़ी ब्लॉक कर सकते हो। मेरे मजाक को तुम लोग समझते नहीं हो क्या? बोलो तब ये भी करना तो बंद कर दें, तुम लोग सब बंद करवा ही दिए हमारा। ठीक है दोस्तों, तो अब देखिए शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का पोस्टमार्टम हो रहा है, तो ये भी देख लो मेंबर कैसे याद करोगे। चाइना दुश्मन, पाकिस्तान दुश्मन, रशिया और भारत मित्र। चाइना, पाकिस्तान, रशिया, भारत, ये तो चार तो याद रहेंगे बड़े। इसके बाद रसिया से जो अलग हुए थे Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Uzbekistan. Russia से जो टूट के अलग हुए थे कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, ये जो है दोस्तों आपका इसके मेंबर है। ओके क्लियर है? हाँ, अब ईरान भी हो गया मेंबर, ठीक है, बस अब इसको याद रखना है। कजाकिस्तान की कैपिटल पहले अस्ताने अस्ताना थी और करेंसी टेंगे, लेकिन अब कैपिटल नूर सुल्तान हो गई क्योंकि उसके राष्ट्रपति के नाम पे रख दी गई। अच्छा, आपस में भी कर सकते हैं, ओ अच्छा, आपस में भी कर सकते हो, तो क्या होगा इससे एक दूसरे का कमेंट नहीं दिखाई देगा, तो हम लोग को तो सबका कमेंट दिखाई देगा। अगर मान लो कोई किसी को कुछ बोल रहा है तो उसका कमेंट हमें तो दिखाई देगा, उसको नहीं दिखाई देगा, तो ये तो उसके लिए और गलत हो गया कि उसको क्या बोला जा रहा है उसी को नहीं पता चल रहा है। ऐसा भी तो हो, ऐसा ही बात है। अफगानिस्तान तुर्कमेनिस्तान नहीं है, अच्छा अफगानिस्तान तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान रसिया का पार्ट था भी नहीं। ओ ये बात। भारत के सत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने? Who has become the seventieth grand master of India? सत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने भारत के? तो दोस्तों ये राजा ऋत्विक बन गए। राजा ऋत्विक दोस्तों ये वारंगल के हैं। कहाँ के हैं? वारंगल के हैं।
और आपके तेलंगाना के। भारत के पहले ग्रैंड मास्टर कौन थे? विश्वनाथन आनंद थे। फर्स्ट कौन थे ग्रैंड मास्टर? ये विश्वनाथन आनंद थे। इनकी बुक का क्या नाम है? माइंड मास्टर। और ये भारत के पहले खेल रत्न पुरस्कार विजेता भी थे। ये क्वेश्चन कई बार पूछ रहा है क्योंकि खेल रत्न पुरस्कार विजेता मेजर ध्यानचंद जी के नाम पर रख दिया गया। कनेरू हम्पी दोस्तों ये आंध्र प्रदेश की थी, ये महिलाओं में ग्रैंड मास्टर है, इनके बारे में भी बहुत पूछा जाता है। चलो वेरी गुड, कितना पढ़ोगे तुम लोग। Hindu university of America Florida में को में अनुपम खेर जी को हिंदू अध्ययन में पीएचडी की उपाधि दे दी गई है, हिंदू अध्ययन में, हिंदू स्टडीज में। और हिंदू यूनिवर्सिटी ऑफ अमेरिका भी है, ये भी हम लोग को पता चल गया। कहाँ पे है आपका? फ्लोरिडा में है। वाह वाह, ये भी पता चल गया, ये बहुत अच्छी बात है। ये हो सकता है ऐसा ही क्वेश्चन पूछ दे, हिंदू यूनिवर्सिटी ऑफ अमेरिका कहाँ है, है ना, क्योंकि जब दस हजार पर डे वाला ना पूछ के एंड ऑफ डे पूछ दे रहा है तो कुछ भी पूछ सकता है। ये भी पूछ सकता है किसमें जो है कि मानद उपाधि मिली, है ना। हो सकता है पूछ दे कहाँ है, फ्लोरिडा में। भारत का पहला स्वदेशी क्रूज लाइनर दोस्तों आईआरसीटीसी के द्वारा लॉन्च किया गया है, नाम है कॉर्डेलिया। कॉर्डेलिया के साथ टाई अप हुआ है। क्रूज भी अब बुक कर सकते हैं दोस्तों आईआरसीटीसी के वेबसाइट से। खतरनाक तरीके से आज हम लोग ने सेशन किया दोस्तों, लेकिन अभी खत्म नहीं हुआ है, अभी खत्म नहीं हुआ है। अभी हम तुम लोग को छोड़ेंगे नहीं, अभी हम लोग को तुम लोग को अभी पढ़ाएंगे। अभी हमने जो है बहुत सारा नोट करके रखा है और तुम लोग को पढ़ा के ही जो है दम लेंगे, समझ रहे हो। अभी जो है पढ़ाएंगे तुम लोग को। दोस्तों दिल्ली गवर्नमेंट ने म्यूजिक बस लॉन्च किया। क्या लॉन्च किया है? म्यूजिक बस लॉन्च किया, ठीक है। सेंट्रल कोलफील्ड लिमिटेड ने एक्सकवेशन इंजीनियर जो है शिवानी मीना को जो है बनाया है दोस्तों। सिक्किम गवर्नमेंट ने कूपर महशीर को, जिसको कैटली के नाम से जाना था, उसे स्टेट फिश नियुक्त किया है, ठीक है, क्लियर है, बहुत बढ़िया। दोस्तों घाना एकरा जो है वो यूनेस्को के वर्ल्ड बुक कैपिटल बना है 2023 के लिए, वर्ल्ड बुक कैपिटल बना है यूनेस्को का, ठीक है। हिमालयन फिल्म फेस्टिवल लेह में शुरू हुआ है, अनुराग ठाकुर जी ने शुरू किया है, ठीक है। जोजी जो है वो बेस्ट इंटरनेशनल फीचर फिल्म का award Swedish international film festival में जीती है, ठीक है। अविक सरकार को प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया का हेड बनाया गया, ठीक है, क्लियर है, बहुत बढ़िया। Digital quality of life index fifty nine थे, ये तो आपको याद ही है। भारत का पहला अटल कम्युनिटी इनोवेशन सेंटर ये बना है विवेकानंद ग्लोबल यूनिवर्सिटी जयपुर राजस्थान में। क्या बना है? Atal community in innovation centre, okay, clear है।
बहुत बढ़िया। यूएस और इंडिया ने दोस्तों हाइड्रोजन और बायोफ्यूल पे टास्क फोर्स लॉन्च किया है, ठीक है। HDFC bank most outstanding company in India जो है ये बनी है एशिया मनी के 2021 पोल में, ठीक है, क्लियर है, बहुत बढ़िया। तो ये चार साल से लगातार 2018 से ये बन रही है एशिया मनी में। सीबीएसई और आईआईटी गांधीनगर ने एकलव्य नाम से एक ऑनलाइन सीरीज लॉन्च की है, ठीक है। Shefali Juneja become first women chairperson of ICAO AS committee, यानी कि international civil aviation organisation aviation security committee की पहली जो है चेयरपर्सन चुनी गई है, ठीक है। निरुपमा रॉय जो है एक नई बुक लेके आ रही है, फ्रैक्चर्ड हिमालय। निरुपमा रॉय दोस्तों जो है ये हम लोग के जो है विदेश विभाग में विदेश सचिव भी रह चुकी है, ओके। वर्ल्ड रिवर डे दोस्तों कल हम लोग ने 26 सितंबर को वर्ल्ड रिवर डे मनाया, वर्ल्ड रिवर डे मनाया, ओके। विजय गोखले की एक बुक आई है the long game, the long game, ठीक है। नागालैंड के ककम्बर को दोस्तों अभी जीआई टैग मिला है, नागालैंड नागा ककम्बर को दोस्तों जीआई टैग मिला है, नागा ककम्बर को क्या मिला है? जीआई टैग मिला है। आज 27 सितंबर, आज टूरिज्म डे है, बिल्कुल बहुत बढ़िया आपने याद दिलाया। आज ताजमहल, जो आगरा वाले हैं वो ताजमहल में जाते हैं तो उनका बीस रुपए टिकट नहीं लगता है। हो सकता है भारत के किसी भी मॉन्यूमेंट में टिकट नहीं लगता। मैं आगरा में था, सत्ताईस सितंबर को गया था, टिकट नहीं लगा था, मुझे याद है। सत्ताईस सितंबर वर्ल्ड टूरिज्म डे, बिल्कुल सही बात आपने कहा। टूरिज्म डे पे दोस्तों एक गोद लेने वाली प्रक्रिया शुरू हुई थी कि हेरिटेज साइट को गोद लीजिए सीएसआर फंड के तहत, तो दालमिया ने लिया। अब लोग मोदी पे आलो आरोप लगाने लगे, मोदी ने दालमिया को बेच दिया, लाल किला बेच दिया। अरे लाल किला बेच देते तो यहाँ पे जीने देता मोदी को कोई? अरे उसने अपना प्रॉफिट का दो परसेंट सीएसआर फंड में से वहां खर्च किया है लाल किले में, वहां के रख रखाव साफ सफाई के लिए। कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी में कोई शौचालय बनवाता है, कोई जो है एड्स के रोगियों की मदद कर रहा है, कोई कैंसर के रोगियों की मदद कर रहा है, कोई जो है स्कूलों में बच्चों को पढ़ा रहा है, कोई स्कूल कॉलेज खोल रहा है। तो उसने बेचारे ने लाल किले की और मतलब हेरिटेज की जो टूरिज्म को बढ़ाने के लिए जितने भी भारत के हेरिटेज को सोचा था, एक एक आदमी को गोद दे देंगे, वो उसको मेंटेन करेगा। लेकिन लाल किले पे इतना विवाद हुआ कि फिर भारत ने मतलब भाजपा ने छोड़ ही दिया कि ये अभियान बंद करो, इससे तो ये विपक्ष जो है हम लोग पे ये आरोप लगा देगा कि ये उद्योगपतियों को बेच रहे हैं, जबकि उद्योगपति उसमें पैसा अपना प्रॉफिट का दो परसेंट लगा के उसको डेवलप कर रहे थे।
जैसे कि अमेरिका में चलता है कि हर नागरिक एक ग्रेवयार्ड को गोद लेता है, ग्रेवयार्ड को गोद लेता है आर्मी वालों के, तो उसमें फूल चढ़ाता है रोज, उसका टेक केयर करता है। अब जैसे कि सांसद लोग एक गांव गोद लेते हैं सांसद आदर्श ग्राम योजना में, तो गांव खरीद थोड़ी लेते हैं या गांव बिक थोड़ी जाता है, उस गांव का केयर करते हैं। लेकिन जाहिल लोगों को कौन समझाए, ठीक है। कैलाश सत्यार्थी जो है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के एडवोकेट बने हैं, ठीक है। बिटकॉइन के जो क्रिएटर हैं सतोशी नाकामोटो, उनकी पहली स्टेच्यू दोस्तों वो बूडापेस्ट हंगरी में दोस्तों अनवेल हुई है। सतोशी नाकामोटो जो कि बिटकॉइन के फाउंडर हैं, उनकी ब्रॉन्ज की स्टेच्यू दोस्तों ये जो है ग्राफी शॉप पार्क बुडापेस्ट में दोस्तों ये जो है हुई है, ठीक है। पीएम मोदी जी ने 76 session of United Nation General Assembly को एड्रेस किया। अच्छा, एक लड़की थी, उसने गजब का पाकिस्तान के इमरान खेल खान के स्पीच का रिप्लाई दिया था, उसका नाम क्या था? सुनीता उनीता करके नाम था, बहुत बढ़िया, बताइए उसका नाम क्या था? साइक्लोन गुलाब जो है बे ऑफ बंगाल में बना है, बे ऑफ बंगाल में साइक्लोन गुलाब बना है, ठीक है। 2021 का ये तीसरा साइक्लोन होगा तौकते और यास के बाद, यास और तौकते के बाद। तो बहुत सारे तुम लोग को मैंने करंट अफेयर बता दिया। एचपीसीएल ने आईसीआईसीआई बैंक के साथ टाई अप किया है फ्यूल पेमेंट के लिए, किसके लिए? यानी कल बहुत सारे Current Affairs आपके एमसीक्यू के रूप में रहने वाले हैं, जैसा कि हम मैं यहाँ देख पा रहा हूँ। ओके, क्लियर है, बहुत बढ़िया। भारत का पहला Atal community innovation centre Vivekananda global university Jaipur Rajasthan में हुआ, ये तो हम लोग पढ़ लिए ना। चलो बहुत बढ़िया, बहुत न्यूज है यार, अभी सब बनाना पड़ेगा आज तुम लोग के लिए। तो मजा आया। फर्स्ट हिंदू स्ना first IAS in Pakistan, very good. क्या फर्स्ट हिंदू स्ना, ये स्ना स्ना क्या लिखे हो बताओ? अच्छा, ये नेम पाकिस्तान ने दिया, वेरी। स्नेहा दुबे, बिल्कुल सही जवाब है। स्नेहा दुबे ने गजब की स्पीच दी, उसकी स्पीच सुनिएगा। यूनाइटेड नेशन में होता क्या है कि जब कोई कंट्री किसी दूसरे कंट्री पे आरोप लगाती है तो वो जो है उसका रिप्लाई वो देश दे सकता है दस मिनट में। भाई साहब दस मिनट में धज्जियां उड़ा के रख दी, मतलब जिसको कहा जाता है चमत्कार कर दिया उसके साथ स्नेहा दुबे ने। और भाई एकदम छोटी सी प्यारी सी बच्ची, एकदम मतलब पतली दुबली सी सूखी सी, एकदम छोटी सी, मतलब अगर देख कहो तो तुम कहोगे सोलह सत्रह साल की लड़की होगी। भाई साहब बैठे बैठे जो धोया है उसने पाकिस्तान को, जो धोया है वो मोदी जी नहीं धो सकते। दस मिनट में उसने पूरा कच्चा चिट्ठा उठा के पाकिस्तान का दे दिया कि पाकिस्तान ये ये करता है और ध्यान भटकाने की कोशिश कर रहा है दुनिया का, ये टेररिस्टों का एसगार्ड, मतलब बड़ा अच्छा उसने कहा। उसका सुनिएगा, मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि मैं उतना अच्छा नहीं बता पाऊंगा, मैं नहीं बता सकता उतना अच्छा, उतने पॉइंट्स मैं नहीं बता सकता जितना उसने बताया है। हाँ तो चलिए ग्यारह बजे मिलते हैं दोस्तों फटाफट से उस सेशन में। भाई साढ़े सात बज गया, चलो ओके, चलो मिलते हैं ओके साढ़े ग्यारह बजे सब ऐप पर आ जाइएगा, सिक्स मंथ करंट अफेयर क्लास में ऐप पर मुझे फॉलो कर लीजिएगा। ये क्यूआर कोड के थ्रू भी कर सकते हैं, पीयूष सिंह सर्च करके भी कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा वहां से भी कर सकते हैं। फ्री स्पेशल क्लास है ग्यारह बजे, आइए सब लोग ओके। पोल खेलेंगे, पोल खेलेंगे ओके। चलिए बाय बाय।